इस कहानी की शुरुआत में हम वेंसडे नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि स्कूल में होती है। वो आम लोगों से थोड़ी अलग होती है क्योंकि हमेशा लोगों से मरने और मारने की बातें करती थी। इस वजह से कोई भी उसे पसंद नहीं करता और सब उसे चुड़ैल बुलाकर उसका मजाक बनाते थे। वेंसडे स्कूल में जब अपने कबर से स्कूल बैग लेने जाती है तो वो देखती है कि उसका भाई पक्सली अलमारी में बंद है और उसके हाथ पैर भी बंधे हुए हैं। वेंसडे उसके हाथ पैर खोलकर उससे पूछती है कि मुझे उनके नाम बताओ जिन्होंने तुम्हारे साथ ये सब किया है। पग्सली कहता है कि मुझे नहीं पता कि वो कौन थे और रोने लगता है। वेंसडे उसे कहती है कि अपने इमोशन दिखाना हमारी कमजोरी है और उसे रोने से मना करती है। और जब वेंसडे पक्सली के हाथ लगाती है तो उसे कुछ विजन आते हैं जिसमें उसे वो लोग दिखाई देते हैं जिन्होंने पक्सली को परेशान किया था, मगर वो विजन के बारे में अपने भाई को नहीं बताती और वहाँ से चली जाती है। उसके बाद वेंसडे उन लड़कों के पास जाती है जिन्होंने उसके भाई को परेशान किया था। सभी लड़के पुल में नहा रहे थे। तभी वो वेंसडे को देखकर कहते हैं कि चुड़ैल तुम यहाँ क्यों आई हो, ये प्राइवेट प्रैक्टिस है। रिप्लाई में वेंसडे कहती है कि मेरे भाई को परेशान करने का हक सिर्फ मेरा है और वो पुल में पिराना फिश को डाल देती है। यह देखकर सभी लड़के पुल से भागने लगते हैं, मगर डाल्टन नाम का एक लड़का भाग नहीं पाता और उसके प्राइवेट पार्ट को पिराना काट लेती है। वेंसडे अपने भाई का बदला लेकर काफी खुश होती है, मगर उसकी इस हरकत की वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है। फिर अब हम देखते हैं कि वेंसडे के मॉम डैड उसे नेवरमोर एकेडमी में ले जाते हैं क्योंकि वहाँ सभी आउटकास्ट के बच्चे पढ़ा करते थे। रास्ते में वेंसडे के मॉम डैड उसे बताते हैं कि तुम्हें नेवरमोर से प्यार हो जाएगा क्योंकि स्कूल तुम्हारे लिए परफेक्ट है। तुम पहली बार ऐसे लोगों से मिलोगी जो तुम्हें समझ पाएंगे और क्या पता तुम्हारे कुछ दोस्त भी बन जाएं। वेंसडे के डैड उसे बताते हैं कि नेवरमोर स्कूल बाकी बोर्डिंग स्कूल की तरह नहीं है, वो एक जादुई जगह है जहाँ मैं तुम्हारी माँ से मिला और हमें प्यार हो गया। वेंसडे कहती है कि मुझे आपकी तरह डार्क प्रॉम की क्वीन और सियाह सोसाइटी की प्रेसिडेंट बनने का कोई शौक नहीं है। मुझे आप दोनों को देखकर उल्टियां आती है क्योंकि उसे अपने पेरेंट्स पसंद नहीं थे। वहीं दूसरी तरफ हम एक आदमी को देखते हैं जो नेवरमोर स्कूल के पास वाले जंगल में हाइकिंग करने आता है, मगर उसे वहां जाने के लिए टैक्सी ड्राइवर मना करती है क्योंकि वो रास्ता नेवरमोर के पास से होकर गुजरता है, मगर उसकी बात नहीं सुनता और जंगल में चला जाता है जहां उसे कोई डीमन मार देता है। अगले सीन में वेंसडे अपनी फैमिली के साथ नेवरमोर स्कूल में पहुंच जाते हैं। वहां की प्रिंसिपल वीमस वेंसडे के रिकॉर्ड देखकर उसे कहती है कि तुमने पिछले पाँच सालों में आठ स्कूल को बदला है। तो वेंसडे कहती है कि ऐसा कोई स्कूल नहीं बना जो मुझे रोक सके और ये स्कूल भी बाकी स्कूल की तरह ही निकलेगा। वीमस उसे बताती है कि नेवरमोर में बीस टर्म में हम किसी को एडमिशन नहीं देते मगर तुम्हारे मार्क्स और तुम्हारी माँ मेरी रूममेट थी और इस रिश्ते को देखते हुए मैंने बोर्ड मेंबर से बात की और वो हमारी बात मान गए। तो मोटेशिया जो वेंसडे की माँ है वो वीमस से कहती है कि तुम बता सकती हो कि इसके थेरेपी सेशन का क्या होगा, क्योंकि ये कोर्ट का ऑर्डर है। वीमस बताती है कि जेरिको की एक थेरेपिस्ट हमारे स्कूल से जुड़ी है, वेंसडे उनसे हफ्ते में दो बार मिल सकती है और वेंसडे मोटेशिया की पुरानी डोम ओफेलिया हॉल में रहेगी। ये सुनकर मोटेशिया काफी खुश होती है। फिर वो वेंसडे को उसका रूम दिखाने ले जाती है जो कि काफी रंगीन था। वहाँ एक लड़की होती है जिसका नाम इनेट था। वो वेंसडे को देखकर पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, शक्ल से तुम बीमार लग रही हो। तो वेंसडे के डैड गोमेज एडम कहते हैं कि हमेशा जिंदा लाश की तरह दिखाई देती है। इनेट वेंसडे से गले मिलने लगती है मगर वेंसडे उसे गले नहीं लगाती। वीमस इनेट से कहती है कि वेंसडे को रजिस्ट्रार के ऑफिस ले जाओ, वहाँ से इसे यूनिफॉर्म के साथ इसका शेड्यूल और साथ ही इसे स्कूल का टूर भी करा देना। इनेट वेंसडे को अपने साथ ले जाती है और उसे बताती है कि नेवर मोर 1791 में हम जैसे आउटकास्ट बच्चों के लिए बनाया गया था। तो वेंसडे उसे कहती है कि मैं यहाँ ज्यादा दिनों तक नहीं रुकूंगी, यहाँ लाने का मेरे पेरेंट्स का आइडिया था। और वो अपनी मोम की दीवार पर लगी एक पिक्चर को दिखाते हुए कहती है कि वो मुझे कब से यहाँ भेजने का बहाना ढूंढ रहे थे ताकि मुझे अपने जैसा बना सके और ये मेरी मोम की चाल का एक हिस्सा है मुझे उनके जैसा बनाने का। इनेट वेंसडे को नेवर मोर के चार फेमस क्लिक्वेज ग्रुप के बारे में बताती है जो कि फैंग्स, फर्स, स्टोनर्स और स्केलर्स है। ये अपनों के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं और दूसरे लोगों को पसंद नहीं करते। इनमें से कुछ दस साल से भी ज्यादा से यहाँ रह रहे हैं। और वेंसडे को फर्श को दिखाकर कहती है कि ये वेयरवुल्फ है जैसे कि मैं हूँ। पूर्णिमा की रात यहाँ काफी शोर होता है क्योंकि सारे फर्श जोर से गरजते हैं। इनेड उसे एक लड़की बियंका बाकरले को बताकर कहती है कि ये नेवरमोर की एकलौती हस्ती है मगर इसका ताज आजकल फिसल रहा है। ये जेवियर थोरपे को डेट करती थी पर इस सेमेस्टर के स्टार्टिंग में इनका ब्रेकअप हो गया। तभी इनेट के पास एजेक्स नाम का एक लड़का आता है और उसे कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारी न्यू रूममेट ह्यूमन फ्लेश खाती है, तुम मुझसे बचकर रहना। तो वेंसडे उसे कहती है कि तुमने गलत सुना है, मैं अपने शिकार की बोटियां काट कर अपने पालतू जानवर को खिलाती हूँ। इनेट एजेक्स को बताती है कि ये मेरी रूम पार्टनर है और एजेक्स को वहाँ से भेजकर वेंसडे को जल्दी से सोशल मीडिया पर आने को कहती है। वेंसडे रिप्लाई में कहती है कि मुझे सोशल मीडिया आत्मा को सड़ाने वाली बीमारी लगती है। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। स्कूल टूर के बाद वेंसडे अपने मोम डैड के पास जाती है तो एडम उसे कहते हैं कि तुम्हें इस ड्रेस में देखकर मेरी पुरानी यादें ताजा हो गई। वेंसडे अपने भाई से कहती है कि तुम बहुत कमजोर हो, तुम मेरे बिना दो महीने से ज्यादा दिन नहीं रह पाओगे। मोटेशिया वेंसडे से कहती है कि यहाँ से भागने का अगर तुम्हारा कोई इरादा है तो तुम उसे भूल जाओ। मैंने हर फैमिली मेंबर से कह दिया है कि अगर उन्हें तुम्हारा साया भी दिखे तो मुझे खबर करें, तुम यहाँ से भागकर नहीं जा सकती। तो वेंसडे कहती है, क्या आपका अंदाज़ा पहले की तरह गलत है? मैं इस टीनेज जेल खाने से जल्दी भाग जाऊँगी और हम अब दोबारा कभी नहीं मिलेंगे। मोर्टिशिया कहती है कि तुम्हें जल्दी ही नेवरमोर से प्यार हो जाएगा, मेरी तरह तुम्हारी भी ज़िंदगी बदल जाएगी। और उसे एक लॉकेट देकर कहती है, इसे ऑब्सीडियन से बनाया था जिससे एस्टेक दिव्य दृष्टि पैदा करते हैं और कहती है कि हमारे रिश्ते की निशानी है, मगर वेंसडे को लॉकेट पसंद नहीं आता और अपनी मोम से कहती है कि मैं आप जैसी नहीं हूँ, ना ही मुझे प्यार होगा, ना ही मैं हाउस वाइफ बनकर घर बसाऊँगी। मोर्टिशिया उसे क्रिस्टल बॉल देकर कहती है कि पहले एक हफ़्ते तक हम तुमसे बात नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ का रूल है। यह कहकर वहाँ से चली जाती है। जाते समय एडम वेंसडे पर नज़र रखने के लिए थिंक नाम के एक हाथ को छोड़ देते हैं। वहीं जंगल में पुलिस को हाइकर की लाश मिलती है जिसके खूनी ने टुकड़े कर दिए थे। गेलपिन जो कि पुलिस इंस्पेक्टर है, उसकी साथी ऑफिसर उन्हें बताती है कि ये केस पिछले हफ़्ते की दोनों प्रोफ़ाइल को मैच करता है। गेलपिन उसे कहते हैं कि वार्निंग जारी करो, हाइकर्स को जंगल से बाहर रखो, आने वाले दिनों में किसी को भी कैंप फायर की परमिशन मत देना और प्रेस से कहना कि ये कत्ल भालू ने किया है, मगर मैं जानता हूँ कि ये कत्ल भालू ने नहीं किया और ना ही किसी इंसान ने। मैं जानता हूँ कि ये कत्ल नेवरमोर से जुड़े हुए हैं, मगर जब तक मैं इस बात को साबित नहीं कर सकता ये काम किसी भालू का है, हम यही कहते रहेंगे। अगले सीन में वेंसडे विंडो पर लगे कलर को खोल देती है क्योंकि उसे कलर पसंद नहीं थे। इनेड उसे कहती है कि तुमने मेरे रूम की क्या हालत कर दी, तो वेंसडे कहती है कि मैंने हमारे कमरे को बांट दिया और अब तुम चुप रहो तो ये अच्छा है क्योंकि मेरे नोबल लिखने का टाइम है और तुम भी शायद ऐसा करती तो तुम्हारे ब्लॉग सुधर जाते। इनेड उसे कहती है कि मैं ब्लॉग अपनी आवाज में लिखती हूँ, ये मेरे फॉलोअर्स को पसंद है और म्यूज़िक चलाकर डांस करने लगती है। वेंसडे उसे गाना बंद करने को कहती है। इनेड अपने पंजों को निकालकर वेंसडे को कहती है कि तुम मुझसे पंगा मत लो, मैं इन्हें चलाने में माहिर हूँ। तभी वहाँ मिस थोर्निल आती है जो कि वेंसडे की डो मोम होती है। वो वेंसडे से कहती है कि सॉरी मैं तुमसे आते ही नहीं मिल पाई, पर मुझे यकीन है कि इनेड ने तुम्हारा ध्यान रखा होगा। तो वेंसडे उन्हें बताती है कि इसने मेरा इतना ज्यादा ख्याल रखा है कि मेरा दम घुट रहा है और मैं भी इसे ऐसा एहसास कराऊँगी जब ये सो रही होगी। तो अनिल वेंसडे को अपनी कंजर्वेटरी की तरफ से एक फुल गिफ्ट देकर उसे कहती है कि मैं हर लड़की को एक सही फूल से मैच करने की कोशिश करती हूँ और जब मैंने तुम्हारा एप्लीकेशन फॉर्म पढ़ा तो मुझे बस ब्लैक डोलिया फूल का ही ख्याल आया। फिर वो वेंसडे को वहाँ के कुछ रूल बताती है। वेंसडे उसे पूछती है कि मुझे पास के शहर जाना हो तो थोर्निल बताती है कि जरी को जाने की छूट एक अनुमति है, इसीलिए यहाँ से एक 25 मिनट की वॉक है या वीकेंड पर बस जाती है, मगर लोकल लोग नेवरमोर को शक की नजर से देखते हैं तो वहाँ जाकर कोई गड़बड़ मत करना और वहाँ से चली जाती है। अगले दिन सुबह वेंसडे बियंका के पास जाती है और उसे अपने साथ फेंसिंग गेम खेलने के लिए चैलेंज करती है। बियंका उसे कहती है कि अच्छा तुम वही साइकोपाथ हो जो अभी अभी आई हो। तो वेंसडे उसे कहती है कि मैंने सुना है कि तुम खुद को क्वीन भी समझती हो, पर तुम्हें पता है अगर बी के डंक निकाल दिए जाए तो वही मर जाती है। यह सुनकर बियंका उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लेती है और वो दोनों आपस में खेलने लगती है। पहला पॉइंट वेंसडे को मिलता है, मगर बियंका स्कोर को बराबर कर लेती है और वेंसडे से कहती है कि वो पहला पॉइंट तो बस बिगिनर्स लक का था, क्या अब इस खेल को खत्म करे। वेंसडे को उसे कहती है कि आखिरी राउंड में मैं मिलिट्री नियमों से खेलना चाहूंगी, ना मास्क ना ही टिप्स, अब खून करेगा जीत का फैसला। ये सुनकर सभी काफी हैरान होते हैं। कोच बियंका से कहते हैं कि यह फैसला तुम्हारा है, तो बियंका भी मिलिट्री नियमों से खेलने के लिए मान जाती है और दोनों फिर से खेलने लगती है। मगर बियंका के वार से वेंसडे के सर पर खून निकल जाता है और वो हार जाती है। वेंसडे जब अपना ट्रीटमेंट करा रही थी तब रोहन नाम का लड़का उसे कहता है कि तुम वेंसडे हो और उसके सर पर लगी चोट के लिए उससे माफी मांगता है क्योंकि बियंका ने पहले रोहन को हराया था। रोहन का बदला लेने के लिए वेंसडे ने बियंका को चैलेंज किया और उसे चोट लग गई। वेंसडे कहती है कि हर अच्छे काम की सजा मिलती है और वहाँ से चली जाती है। वेंसडे जब वहाँ से जा रही होती है तभी उसके ऊपर एक गारगोयल गिरता है, मगर थोर्प उसे बचा लेता है, लेकिन वेंसडे बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तो थोर्प से कहती है कि मुझे बस इतना याद है कि वहाँ से निकलते वक्त मुझे खुद पर गुस्सा, तरस और घिन आ रही थी और मुझे ऐसा पहले कभी नहीं लगा। तो थोर्प कहता है कि बियंका से हार कर लोगों पर ऐसा ही असर होता है क्योंकि वो अभी बियंका से प्यार करता था, मगर अब उसका ब्रेकअप हो गया था। वेंसडे उसे पूछती है कि तुमने मुझे क्यों बचाया? थोर्प कहता है कि वो मेरा फर्ज था। तो वेंसडे उसे कहती है कि हर मर्द की तरह मुझे भी ये लगा कि तुम्हारे इस काम की वजह से मैं जिंदगी भर तुम्हारी आभारी रहूंगी, मगर ऐसा नहीं है, तुम्हें मुझे बचाने की जरूरत नहीं थी, मैं खुद को बचा सकती थी। थोर्प कहता है कि मैं खुश हूँ कि तुम बिल्कुल नहीं बदली, बस तुम ये समझ लो कि मैंने तुम्हारा एहसान चुकाया है। तुम्हें शायद याद नहीं, मगर मेरी गॉड मदर का फ्यूनरल था, वो तुम्हारी ग्रैंड मदर की फ्रेंड थी। तब हम दोनों बस दस साल के थे और बोर हो रहे थे, हम लुका छुपी खेलने लगे तो मैं उनकी कैक्टस में छुप गया। उनके क्रेमिटोरियम के समय मैं अंदर ही था और तुमने रेड स्टॉप बटन को दबाकर मुझे जलने से बचा लिया और मैंने अब तुम्हें बचाकर हिसाब बराबर कर दिया। फिर जब वेंसडे अपनी नोबल लिख रही थी तभी उसे कुछ आवाज आती है और जब वो बेड पर देखती है तो उसे थिंग दिखाई देता है, जिसे पकड़कर वेंसडे कहती है कि मुझे तुम्हारे फेवरेट लोशन की वजह से पता चल गया कि तुम यहाँ हो, और उसे टेबल के ऊपर रखती है और उसे कहती है कि मॉम और डैड ने तुम्हें मेरी जासूसी करने भेजा है और अगर उन्हें ऐसा लगता है कि मुझे पता नहीं चलेगा तो यह उनकी गलतफहमी है, मेरे पेरेंट्स को मेरी चिंता नहीं है। अब से तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, पहला तो मैं तुम्हें इस सेमेस्टर तक इस डोर में बंद रखूं या फिर तुम मेरे साथ रहकर मेरा साथ दो यहाँ से भागने के लिए। थिंक उसकी बात मान लेता है। वही वीमस वेंसडे को जेरिको के थेरेपिस्ट डॉक्टर किनबोर्ड के पास लाती है और वेंसडे से कहती है कि डॉक्टर का ऑफिस दूसरे माले में है, उनसे मिलने के बाद हम आइसक्रीम खा सकते हैं। वेंसडे उनसे कहती है कि आप मेरे पास आने की कोशिश ना करें। वीमस कहती है कि मुझे यकीन है कि तुम हर बार की तरह यहाँ से भागना चाहोगी, मगर मैं ये होने नहीं दूंगी। वेंसडे कहती है कि देखते हैं कौन जीता है और वो डॉक्टर के पास चली जाती है। किनबोर्ड वेंसडे से कहती है कि एक सेफ जगह है, हम यहाँ हर एक चीज के बारे में बात कर सकते हैं, जैसे कि तुम्हारी सोच, नजरिया या फिर तुम्हारी पर्सनल फिलोसफी। वेंसडे कहती है कि मुझे ये सब समय की बर्बादी लगती है, मुझे बस किसी तरह दुनिया को झेलना है और मेरी पर्सनल फिलोसफी मारो या मरो है। तो किनबोट कहती है कि तुमने पुल में पिराना डालकर एक लड़के पर हमला किया जिसका तुम्हें कोई पछतावा नहीं है, इसीलिए तुम यहाँ हो। रिप्लाई में वेंसडे कहती है कि उसने एक टेस्टिकल खो दिया है और मैंने करके दुनिया पर एहसान किया, क्योंकि डाल्टन जैसे लोगों की नस्लें बढ़नी नहीं चाहिए और वहाँ से जाने लगती है। किनबोट कहती है कि सेशन अभी बाकी है, सेशन में जो भी बात होगी वो यहाँ से बाहर नहीं जाएगी। क्या तुम एक ऑथर बनना चाहती हो? क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुमने टीनेज लड़की पर तीन किताबें लिखी है, क्या उसके लिए तुम्हें कोई पब्लिशर मिला? वेंसडे बताती है कि एडिटर हमेशा अपनी तंग सोच और डर में जीते हैं। एक ने मेरी राइटिंग को बेतुका और मनुष्य कहा और ये भी कहा कि मैं अपने दिमाग का इलाज कराऊं। किनबोट पूछती है कि फिर तुमने क्या किया? तो वेंसडे बताती है कि मैंने उन्हें thanks gift भेजा जिसमें मैंने चूहे पकड़ने का पिंजरा भेजा था, जिसमें हाथ आने की वजह से एडिटर को चोट लग गई। किनबोट कहती है कि वेंसडे हमें इस सेशन में कुछ ऐसी बातें करनी होगी जो तुम्हारे लिए तकलीफ दे होगी। वेंसडे कहती है कि मुझे ट्रेवल पसंद नहीं है और टॉयलेट चली जाती है। वहाँ वो थिंग की मदद से खिड़की से कूदकर वहाँ से भागने लगती है। तभी वो एक आदमी से टकराती है और उसे विजन आता है कि आगे जाकर उस आदमी का एक्सीडेंट होने वाला है और वो मर जाएगा, मगर उसे इस बारे में कुछ नहीं बताती। फिर वो एक कैफे में चली जाती है जहाँ वो टायलर नाम के एक लड़के से मिलती है। वेंसडे उसे कहती है कि मुझे एस्प्रेसो के चार शॉट चाहिए, एक इमरजेंसी है। और वो टायलर से पूछती है कि तुम्हारी मशीन को क्या हुआ? तो टायलर बताता है कि खराब हो गई है और उसे ठीक करने के इंस्ट्रक्शन भी इटालियन में है। वेंसडे को इटालियन आती थी। वो टायलर से कहती है कि मैं तुम्हारी कॉफी मशीन को ठीक करूंगी और तुम मेरे लिए कॉफी बनाओगे और एक टैक्सी बुलाओगे। टायलर कहता है कि यहाँ जेरिको में टैक्सी नहीं होती तो उबर बुलाऊं। वेंसडे कहती है कि मेरे पास मोबाइल नहीं है और मैं टेक्नोलॉजी की हथकड़ियां नहीं पहनती, तो यहाँ से जाने के लिए कोई ट्रेन है। टायलर बताता है कि यहाँ सबसे नजदीक बुर्लिंगटन स्टेशन है, मगर वहाँ जाने में आधा घंटा लगेगा। वेंसडे उसकी मशीन ठीक कर देती है तो टायलर उसे कहता है कि तुम्हारी इस मदद के बदले मैं ही तुम्हें बुलिंगटन छोड़ देता हूँ, मगर मेरी शिफ्ट खत्म होने में एक घंटा है। वेंसडे उसे पैसे देती है, मगर टायलर पैसे नहीं लेता और उसे कहता है कि मैं बिकाऊ नहीं हूँ, या तो तुम वेट करो या किसी और को ढूंढ लो। ये सुनकर वेंसडे उसका वेट करने लगती है। तभी कुछ लड़के आकर वेंसडे को परेशान करते हैं तो वेंसडे सभी को खूब मारती है। तभी वहाँ टायलर के डेड गेलपिन वहाँ पर आ जाते हैं। वो पूछते हैं कि ये सब क्या हो रहा है, तो टायलर बताता है कि ये लोग इसे छेड़ रहे थे तो इसने सभी को सबक सिखा दिया। तभी वहाँ विमस भी आ जाती है। वो गेलपिन से कहती है कि हमें माफ कीजिएगा, ये छुप कर यहाँ आ गई। गेलपिन वेंसडे को देखकर कहते हैं कि तुम एडमस हो, कहीं तुम्हारा बाप गोमेज एडम तो नहीं, उसे तो मर्डर के लिए जेल में होना चाहिए, मैं तुम पर कड़ी नजर रखूंगा। विमस वेंसडे को लेकर वहाँ से चली जाती है। वेंसडे विमस से पूछती है कि वो मेरे डेड वाली बात क्या थी। विमस कहती है कि उसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। तभी विमस देखती है कि आगे एक एक्सीडेंट हुआ है और वो दुआ करती है कि बस ड्राइवर से बच गया हो। तो वेंसडे कहती है कि उसकी गर्दन टूट गई, वो मर गया है। विमस उससे पूछती है कि तुम्हें यहाँ से कैसे पता चला, और जब वो देखती है तो सच में उसकी गर्दन टूटी हुई थी। ये वही ड्राइवर था जिसकी मौत का विजन वेंसडे को आया था। वहीं नेवरमोर में आने के बाद वेंसडे एक धुन बजाती है जो कि सभी लोगों को काफी पसंद आती है। तभी नेड वेंसडे के पास आती है और वो थिंग को देखकर पूछती है कि इसका बाकी का हिस्सा कहाँ है। वेंसडे कहती है कि ये भी एडमस फैमिली का एक बड़ा रहस्य है और वो इनेट से पूछती है कि तुम अपने वुल्फ अवतार में क्यों नहीं हो। इनेट कहती है कि मैं ऐसा नहीं कर पाती, मैं बस अपने पंजे के नाखून निकाल सकती हूँ और हो सकता है कि मैं हमेशा ऐसी ही रहूँ, फिर मैं एक लोन वॉल्फ बन जाऊंगी। वेंसडे कहती है कि ये तो बहुत बढ़िया है। तो इनेट कहती है कि तुम पागल हो, मेरी लाइफ खत्म हो जाएगी और तुम जानती हो कि मुझे फैमिली से निकाल देंगे, मुझे कोई पार्टनर भी नहीं मिलेगा और मुझे अकेले ही मरना होगा। वेंसडे कहती है कि इसमें उदास होने वाली क्या बात है, सब अकेले ही मरते हैं। ये सुनकर इन्हें रोने लगती है। वेंसडे उसे बताती है कि जब मैं छह साल की थी, मैं अपने पालतू स्कॉर्पियन नीरो को घुमाने निकलती थी, तब दो लड़कों ने मुझे पकड़ कर रखा था और बाकी लड़के नीरो को जब तक कुचलते रहे जब तक कि वो मर नहीं गया। उसे दफन करते समय बर्फ गिर रही थी और उस दिन मैं खूब रोई, पर उस दिन के बाद मैं कभी नहीं रोई। वहीं दूसरी तरफ थिंग टायलर के घर चला जाता है। टायलर उसे देखकर डंडे से मारने की कोशिश करता है, मगर थिंग उसके हाथ से डंडा लेकर फेंक देता है और उसे फोन देकर अपने हाथ पर लिखे वेंसडे के नाम और नंबर दिखाकर वेंसडे को कॉल करने को कहता है। टायलर वेंसडे को कॉल करता है। वेंसडे उसे कहती है कि वो थिंक है और क्या अब भी तुम मेरी मदद करना चाहोगे। टायलर कहता है कि आखिर तुमने टेक्नोलॉजी की हथकड़ियां पहनी ली। वेंसडे कहती है कि ये मेरी मजबूरी थी, मगर इस वीकेंड हार्वेस्ट फेस्टिवल में उसकी अटेंडेंस जरूरी है। मैं वहीं से भाग जाऊंगी और अगर तुम मुझे स्टेशन तक पहुंचाने में मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें कुछ अच्छा इनाम दूंगी। टायलर कहता है कि मैं तुम्हें स्टेशन पर पहुंचा दूंगा, मगर मैं इनाम नहीं लूंगा क्योंकि मुझे भी यहाँ से भागना था, मगर तुम यहाँ से भाग रही हो, इससे मैं भी खुश हूँ। अगले दिन हार्वेस्ट फेस्टिवल में टायलर वेंसडे को लेने आता है, मगर वीमस अपनी पूरी नजर वेंसडे पर जमाई हुई थी। वेंसडे एक शो पर जाकर वहाँ लगे सारे बलून्स को फोड़ने लगती है। तभी उसके पास थोर्प आता है। वेंसडे उसे कहती है कि मैं यहाँ किसी का इंतजार कर रही हूँ। तभी टायलर भी वहाँ जाता है। उसे देखकर थोर्प वहाँ से चला जाता है। टायलर वेंसडे से कहता है कि इस काम को करना इतना आसान नहीं है, मेरे डैड ने मुझे देर रात तक बाहर रहने से मना किया है, मुझे समय पर घर पहुँचना है तो हमें अभी निकलना होगा। वेंसडे कहती है कि फायरवर्क शुरू होते ही मुझे पार्किंग लॉट में मिलना। टायलर वहाँ से चला जाता है। शॉपकीपर वेंसडे को जीता हुआ पांडा देता है क्योंकि उसने सारे बलून फोड़ दिए थे। वेंसडे उसे कहती है कि इसकी जरूरत मुझे नहीं है, इसे तुम वीमस को दो और उनका ध्यान भटकाने के लिए उसे कुछ पैसे भी देती है। शॉपकीपर वीमस को पांडा ले जाकर देता है। तभी वीमस पांडा को देखने लगती है और इस बीच वेंसडे वहाँ से चली जाती है। वहीं वेंसडे पार्किंग लॉट में जाती है। टायलर उसे एडम की पुलिस फाइल देता है जब वो नेवरमोर में थे और वो दोनों जाने लगते हैं, मगर तभी वहाँ वो लड़के आते हैं जिनसे वेंसडे ने कैफे में लड़ाई करी थी। टायलर वेंसडे से कहता है कि हमें भीड़ में नहीं ढूंढ पाएंगे और वहाँ से भागने लगते हैं। तभी रोहन वेंसडे से टकराता है और उसे फिर से रोहन की मौत का विजन आता है। वेंसडे देखकर उसे रोकने की कोशिश करती है। रोहन उससे कहता है कि तुम मेरा पीछा क्यों कर रही हो और तुम क्या चाहती हो? तो वेंसडे उसे कहती है कि सब explain करने का टाइम नहीं है, मगर तुम अभी खतरे में हो। रोहन हंसता है और वेंसडे से कहता है कि तुम्हारी गलतफहमी है और उसे पेड़ पर अपने पावर से टांग कर कहता है कि मैं तुम्हारी जान लेकर सबको बचा रहा हूँ। वेंसडे कहती है कि इसका मतलब गार्गोयल मेरे ऊपर तुमने ही गिराया था और उसे किताब का एक पेज दिखाता है जो कि उसने लाइब्रेरी की एक किताब से फाड़ा था और वेंसडे को बताता है कि इसमें जो लड़की है वो तुम हो। वेंसडे उसे कहती है कि एक तस्वीर की वजह से तुम मुझे मार डालोगे। रोहन कहता है कि ये तस्वीर मेरी माँ ने 25 साल पहले बनाई थी जब वो नेवरमोर में पढ़ती थी। वो एक बहुत ही अच्छी दूत थी। ये उन्होंने मुझे मरने से पहले बताया और मेरी माँ ने कहा था कि इस लड़की को रोकना मेरे हाथों में लिखा है क्योंकि वो नेवरमोर आते ही सबको तबाह कर देगी और उसे मारने की कोशिश करता है। तभी वहाँ एक राक्षस आता है जो रोहन को मारकर वहाँ से भाग जाता है। वेंसडे रोहन के पास जाती है और उस पेज को देखती है, फिर उसे घर लाकर अपने डेट की पुलिस फाइल के साथ मैच करने की कोशिश करती है। तभी क्रिस्टल में वेंसडे के मोम डैड उससे बात करते हैं क्योंकि वेंसडे को अब नेवरमोर में एक हफ्ता हो गया था। वो वेंसडे से पूछते हैं कि नेवरमोर में तुम्हारा पहला हफ्ता कैसा रहा। वेंसडे सोचती है कि मैं दो बार मरते मरते बची, मुझे पता चला कि मेरे डैड एक खूनी है और ये कि मैं स्कूल को तबाह कर सकती हूँ और खूंखार राक्षस ने मेरी जान बचाई, मगर वो इस बारे में अपने मोम डैड को नहीं बताती और अपनी मदर से कहती है कि आप सही थी, यहाँ बहुत मजा आएगा। वहीं हम अगले दिन नेवरमोर के पास वाले जंगल का सीन देखते हैं, जहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स रोवन की डेड बॉडी को ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन काफी कोशिश करने के बावजूद भी उन्हें कुछ नहीं मिलता, जिससे शेरिफ को लगता है कि जरूर वेंसडे झूठ बोल रही है और हो सकता है कि रोवन के अचानक से गायब होने या उसके कत्ल होने के पीछे नेवरमोर एकेडमी का हाथ हो। वहीं नेवरमोर की प्रिंसिपल वीमस को लगता है कि रोवन नेवरमोर एकेडमी से भाग गया है और वेंसडे रोवन को एक जायंट डीमन को मारने वाली बात झूठ बोल रही है। इसके बाद वेंसडे शेरिफ को बताती है कि नेवरमोर एकेडमी में जरूर कोई रोवन के मरने की बात छुपाना चाहता है, क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से रोवन को मरते हुए देखा था। तभी वहां पर रोवन आ जाता है जो बिल्कुल ठीक था। रोवन को जिंदा देखकर वेंसडे पूरी तरह से हैरान होती है और उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब वेंसडे जब डॉक्टर किनबोट के पास थेरेपी के लिए आती है तो वो भी वेंसडे से इसके बारे में पूछती है कि उसने रोवन के मरने वाली बात झूठ क्यों बोली थी। वेंसडे डॉक्टर की बातों का कोई जवाब नहीं देती, लेकिन अब डॉक्टर किनबोट और वेंसडे की एक अच्छी बॉन्डिंग बनना शुरू हो जाती है और इस बार वेंसडे बहाना बनाकर वहाँ से नहीं भागती। रास्ते में वेंसडे को टायलर मिलता है जो उसे कहता है कि तुम जंगल वाली बात भूल जाओ, क्योंकि सभी ने रोवन को जिंदा देखा है। लेकिन वेंसडे इस घटना को भूलने के लिए तैयार नहीं थी, बल्कि वो तो इस मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड थी। वापस आकर वेंसडे इनेट से मिलती है जो नेवरमोर में होने वाले एनुअल गेम की तैयारी कर रही थी। वेंसडे इनेट से कहती है कि वो किसी भी तरह से रोवन की मर्डर मिस्ट्री सुलझा के रहेगी। अब वेंसडे उस तस्वीर को ध्यान से देखती है जिसे रोवन ने उसे दिखाया था, लेकिन वेंसडे को कुछ भी समझ नहीं आता, इसीलिए वो प्रिंसिपल के पास जाती है और उनसे कहती है कि रोवन कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, जिस पर प्रिंसिपल वेंसडे को बताती है कि रोवन को नेवरमोर एकेडमी से निकाल दिया गया और साथ ही वो वेंसडे को बताती है कि मुझे मालूम है कि तुम्हारे पास अपनी मॉम की तरह साइकिक एबिलिटी है जो सब कुछ सच नहीं दिखता है, इसीलिए तुम रोवन की मौत की बात भूल जाओ और किसी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में भाग लो। अब वेंसडे थिंग को रोवन पर नजर रखने के लिए बोलती है। इसके बाद वेंसडे इनेट के पास आती है जहां पर इनेट एनुअल गेम के लिए प्रैक्टिस कर रही थी और वो वेंसडे को बताती है कि एनुअल गेम में हर साल बियांका की टीम ही जीती है, लेकिन इस बार वो चाहती है कि उसकी टीम गेम को जीते। इसके बाद वेंसडे रोहन से मिलती है और उससे उस फोटोग्राफ्स के बारे में पूछती है जिसे रोहन जंगल में वेंसडे को दिखा रहा था, लेकिन रोहन वेंसडे की बातों का जवाब दिए बिना ही वहाँ से चला जाता है। अब वेंसडे जेवियर के पास आती है जहाँ पर जेवियर तीरंदाजी कर रहा था। वेंसडे जेवियर से रोहन के बारे में पूछती है क्योंकि जेवियर रोहन का रूममेट था। जेवियर वेंसडे को बताता है कि रोहन दिमागी तौर पर कुछ दिनों से डिस्टर्ब चल रहा था और मुझे लग रहा है कि वो वापस अपने घर चला गया।
जेवियर वेंसडे को टायलर से दूर रहने के लिए भी बोलता है और उसे कहता है कि टायलर और उसके दोस्त ठीक नहीं है। दरअसल अब कहीं ना कहीं जेवियर वेंसडे को पसंद करने लगा था, इसीलिए वो नहीं चाहता था कि वेंसडे टायलर से मिले। वहीं दूसरी तरफ थिंग लगातार रोवन का पीछा कर रहा होता है और जब रोवन वॉशरूम में जाता है तो एक ओल्ड मैन के रूप में बाहर निकलता है, लेकिन थिंग इस बात पर ध्यान नहीं देता, जिसकी वजह से वो रोवन को मिस कर देता है। अब रोवन ओल्ड मैन से नेवरमोर के प्रिंसिपल का रूप ले लेता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये कोई और नहीं बल्कि प्रिंसिपल ही है, क्योंकि उनके अंदर किसी का भी रूप लेने की पावर होती है और वो रोवन की डेथ की बात को छुपाना चाहती थी। अब थिंग जब वेंसडे को बताता है कि उसने रोवन को मिस कर दिया तो वेंसडे थिंग पर बहुत गुस्सा होती है। इसके बाद वेंसडे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी करने के लिए बी कीपिंग के लिए जाता है, जो अकेले बी कीपिंग किया करता था। इसके बाद हम टाउन के शेरिफ यानी कि टायलर के डेट को देखते हैं, जो टायलर से उसके और उसके थेरेपिस्ट के बीच होने वाली कंसर्वेशन कन्वर्सेशन के बारे में पूछते हैं और जब टायलर उन्हें कुछ नहीं बताता तो शेरिफ को शक होना शुरू हो जाता है कि जरूर टायलर अपने थेरेपिस्ट से उनकी बुराई करता होगा। अब टायलर जब अपने डेट को बताता है कि वो अपने थेरेपिस्ट से अक्सर अपनी मरी हुई मोम के बारे में बात करता है तो शेरिफ वहां से चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ वेंसडे इनेट के पास आती है और उसे कहती है कि तुम मेरी जगह बी कीपिंग करो और इस दौरान मैं जंगल में जाकर रोवन की मौत की मिस्ट्री को सोल्व करने की कोशिश करूंगी। वेंसडे की बात सुनकर इनेट उसकी जगह बी कीपिंग करने के लिए तो राजी हो जाती है, लेकिन इसके बदले वो वेंसडे को थिंग से माफी मांगने के लिए कहती है, क्योंकि थिंग वेंसडे और एडम फैमिली के लिए लॉयल होता है, लेकिन फिर भी वेंसडे ने थिंग को डांट दिया था। इनेट की बात मानकर वेंसडे थिंग के पास जाती है और उससे माफी मांग लेती है। अब वेंसडे नेवरमोर के पास वाले जंगल में आकर इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर देती है, लेकिन इस दौरान जंगल में शेरिफ भी खोजी कुत्तों के साथ इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आ जाते हैं और इससे पहले कि वो वेंसडे को देखते टायलर वहां पर आ जाता है, जो वेंसडे को छुपा लेता है। अब वेंसडे को जंगल में रोवन का चश्मा मिलता है और जब वेंसडे चश्मे को छूती है तो उसे एक विजन आता है जिसमें वो देखती है कि रोवन और जेवियर किसी बात को लेकर आपस में लड़ रहे हैं और रोवन ने ही स्टेचू गिराकर वेंसडे को मारने की कोशिश की थी। तब जेवियर ने वेंसडे को बचा लिया था क्योंकि उसे पहले से ही पता था कि ऐसा होने वाला है। विजन में वेंसडे रोवन के हाथ में उस बुक को भी देख लेती है जिसके अंदर वेंसडे की तस्वीर बनी हुई थी। इसके बाद वेंसडे अपनी टीचर थॉर्निल से उस बुक के बारे में पूछती है, जिस पर मिस थॉर्निल वेंसडे को बताती है कि यह बुक नेवरमोर की एक सोसाइटी डार्क शेड की है, लेकिन इस सोसाइटी को तो कई सालों पहले ही बंद कर दिया गया था। अब वेंसडे और मिस थॉर्निल के बीच में एक अच्छी बॉन्डिंग होना शुरू हो जाती है, क्योंकि वो दोनों ही खुद को नेवरमोर में अकेला फील करती है, क्योंकि जेवियर रोवन का रूममेट्स था और हो सकता है कि वो बुक उसी कमरे में हो। वेंसडे जल्दी जल्दी जेवियर के रूम में उस बुक को ढूंढने लगती है, लेकिन तभी वहां पर जेवियर आ जाता है, जिसकी वजह से वेंसडे को बेड के नीचे छुपना पड़ता है। कुछ समय बाद वहाँ पर बियंका भी आ जाती है, क्योंकि कभी बियंका और जेवियर रिलेशन में थे। बियंका जेवियर को बताती है कि किस प्रकार वो एनुअल गेम को हर बार की तरह चीटिंग से जीतेगी और वो जेवियर से ये भी कहती है कि वो वेंसडे की तरफ अट्रैक्ट ना हो। बेड के नीचे छुपी वेंसडे सब सुन रही होती है और जब वो बाहर निकलती है तो सबसे पहले इनेट के पास जाती है और उसे कहती है कि हम किसी भी तरह से इस गेम को जीत कर रहेंगे, क्योंकि वेंसडे गेम जीत कर बियांका का घमंड तोड़ना चाहती थी। अगले दिन गेम स्टार्ट होता है जिसमें सभी टीम को नाव से एक जगह पर पहुंचना था, लेकिन बियांका रास्ते में ही अपने मरमेड दोस्त की मदद से कई टीमों की नावों को डुबा देती है, लेकिन वो ऐसा वेंसडे की टीम के साथ नहीं कर पाती क्योंकि वेंसडे पहले से ही सारी प्लानिंग करके आई थी और वो बियांका की टीम को पीछे छोड़ते हुए उस जगह पर पहुंच जाती है जहां पर से उसे एक फ्लैग लेकर वापस आना होता है और जो टीम सबसे पहले फ्लैग को लेकर आएगी वो टीम जीत जाएगी। अब वेंसडे जब फ्लैग के पास पहुंचती है तो उसे एक बार फिर से एक विजन आता है जिसमें वो अपनी तरह दिखने वाली एक लड़की से मिलती है जो वेंसडे को बताती है कि तुम ही चाबी हो। वेंसडे को उसकी बातें समझ नहीं आती और जब वो होश में आती है तो देखती है कि बियांका फ्लैग लेकर जा चुकी है। अब वेंसडे भी जल्दी से फ्लैग लेकर इनेट के पास आती है। यहाँ पर इनेट पहले से ही रेडी थी और वो अपनी नाव से तेजी से स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ बढ़ने लगती है और किसी तरह बहुत मुश्किल से बियांका की टीम को ओवरटेक करते हुए और थिंग की मदद से वो इस कंपटीशन को जीत जाती है। कंपटीशन जीतकर इनेट बहुत खुश होती है और आज पहली बार वेंसडे भी खुश होती है क्योंकि फाइनली उसने बियांका का घमंड तोड़ दिया था। अब रात में जब वेंसडे नेवरमोर एकेडमी में उस बुक को ढूंढ रही होती है जो उसने रोहन के हाथों में देखी थी, इस दौरान वेंसडे को एक स्टेचू दिखाई देता है जो काफी अजीब लग रहा था और जब वेंसडे उस स्टेचू को ध्यान से देखती है तो उसे पता चलता है कि एक पजल है और जब वेंसडे उस पजल को सॉल्व करती है तो स्टेचू वहां से एक तरफ हट जाता है और वेंसडे को एक सीक्रेट रूम दिखाई देता है। वेंसडे जब उस रूम के अंदर आती है तो उसे वहां पर बहुत सी पुरानी चीजें मिलती है और साथ ही उसे वो बुक भी मिल जाती है जिसे वो ढूंढ रही थी। बुक में वेंसडे देखती है कि जिस जगह से रोवन ने उसके ड्राइंग वाला पेज फाड़ा था वहां पर एक आदमी का ड्राइंग भी बना हुआ है। अब इससे पहले कि वेंसडे उस बुक को लेकर वहां से निकलती, वेंसडे पर कोई हमला कर देता है। फिर हम देखते हैं कि वेंसडे बंधी हुई होती है जिसे नाइट शेड के मेंबर्स ने बांधा होता है। नाइट शेड सोसाइटी वो सोसाइटी होती है जिसके बारे में मिस थोर्निल ने पहले भी वेडनेसडे को बताया था, जिसे सालों पहले बंद कर दिया गया था, लेकिन नाइट शेड के मेंबर अभी भी छुपकर इस सोसाइटी को चला रहे होते हैं जिसमें वो रात में सभी से छुपकर बिना आवाज किए पार्टी करते हैं और सोसाइटी के मेंबर से बात करते हैं। जेवियर और बियांका भी नाइट शेड सोसाइटी के मेंबर होते हैं। वेंसडे जब उससे पूछती है कि मिस थोर्निल तो कह रही थी कि सोसाइटी को पहले ही बंद कर दिया गया था, जिस पर जेवियर वेंसडे को बताती है कि हम लोग प्रिंसिपल वीमस की परमिशन से अभी भी सीक्रेटली इस सोसाइटी को चला रहे हैं और रोवन भी इस ग्रुप का हिस्सा था, लेकिन बाद में उसे ग्रुप से बाहर निकाल दिया गया। बियांका जब पूछती है कि हमें वेंसडे के साथ क्या करना चाहिए तो जेवियर सजेस्ट करता है कि हमें वेंसडे को भी ग्रुप में शामिल कर लेना चाहिए, लेकिन वेंसडे नाइट शेड ग्रुप का हिस्सा बनने से साथ साथ मना कर देती है और वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम प्रिंसिपल विमस को देखते हैं, जो नेवरमोर के सभी स्टूडेंट को बताती है कि कल टाउन में आउटरीच डे मनाया जाएगा, जिसमें नेवरमोर एकेडमी के सभी स्टूडेंट शामिल होंगे और किसी वॉलेंटियरी की तरह टाउन में काम करके टाउन के लोगों की मदद करेंगे। अब प्रिंसिपल वीमस वेंसडे के पास आती है और उसे टाउन में टाउन के फाउंडर जोसेफ क्रेग स्टोन के स्टेचू की स्थापना के समय गिटार प्ले करने के लिए कहती है, जिस पर वेंसडे राजी हो जाती है। अगले दिन टाउन में पहुँचने पर जब वेंसडे जेवियर से मिलती है तो जेवियर को उस पेज को दिखाती है जो उसे रोहन के पास से मिला था और अब वेंसडे ने उस आधे पेज को किताब में मौजूद आधे पेज से जोड़ दिया था। जेवियर वेंसडे को बताता है कि उसने वो पेज फेस्टिवल के एक दिन पहले रोहन के डेस्क पर देखा था, जिसे शायद रोहन ने नाइट शेड से निकल जाने के बाद वहाँ से चुराई थी। यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि रोहन ने ही स्टेचू गिराकर वेंसडे को मारने की कोशिश की थी और जेवियर ने वेंसडे को बचाया था। जेवियर वेंसडे से पूछता है, कितनी पुरानी बुक में तुम जोसेफ क्रेगस्टोन के साथ क्या कर रही हो? जेवियर की बात सुनकर वेंसडे पूरी तरह से हैरान होती है और वो जेवियर से पूछती है कि क्या तुम इस तस्वीर वाले आदमी को जानते हो? जिस पर जेवियर बोलता है कि हाँ, जोसेफ क्रेगस्टोन टाउन के फाउंडर फादर है। अब वेंसडे किसी भी तरह से जोसेफ क्रेगस्टोन के बारे में और अधिक जानकारी हासिल करना चाहती है, इसीलिए वो इनेट के साथ अपने टास्क को एक्सचेंज करके पिलग्रिम वर्ल्ड जाने का फैसला करती है, क्योंकि पिलग्रिम वर्ल्ड में ही जोसेफ क्रेगस्टोन का म्यूजियम होता है, जहां पर जोसेफ क्रेगस्टोन से जुड़ी पुरानी और इम्पोर्टेंट चीजें रखी होती है। दरअसल टाउन में सबसे पहले ऐसे लोग रहा करते थे जिनके पास सुपर नेचुरल पावर थी, जिन्हें अब आउटसाइडर के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन जोसेफ क्रेगस्टोन ने टाउन में ऐसे लोगों को भी बसाया जिनके पास सुपर नेचुरल पावर नहीं थी और उन्हीं के याद में टाउन में फेस्टिवल मनाया जाता है। अगले सीन में हम टाउन के मेयर को देखते हैं, जो जब टाउन के शेरिफ से मिलते हैं तो शेरिफ मेयर को बताते हैं कि जो नेवरमोर के पास वाले जंगल में कोई राक्षस है जो लोगों को मार रहा है और उसका कनेक्शन नेवरमोर से जुड़ा हुआ है। शेरिफ की बात सुनकर मेयर शेरिफ को बोलते हैं कि तुम नेवरमोर पर शक करना बंद कर दो और जल्दी से उस भालू को ढूंढो जो लोगों को मार रहा है। मेयर ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि नेवरमोर से उनके टाउन के लिए ढेर सारी फंडिंग मिलती है। वहीं दूसरी तरफ वेंसडे पिलग्रिम में एक वॉलेंटियर की तरह काम करती है और जब वो मेयर के बेटे लुकस के दोस्तों को यूजिन को परेशान करते हुए देखती है तो उन्हें बुरी तरीके से मारती है और यूजिन को बचा लेती है। लुकस अपने दोस्तों को पीटता देख अपने बाकी दोस्तों के साथ आता है क्योंकि उसके डैड ने उससे कहा था कि कोई भी गड़बड़ी मत करना।
इसके बाद वेंसडे किसी तरह यूजिन के साथ उस जगह पर आ जाती है, जहाँ पर जोसेफ क्रेक स्टोन का छोटा सा म्यूज़ियम था। दरवाज़ा बंद होने पर वेंसडे अपने ट्रिक से ताला खोलकर अंदर चली जाती है और यूजिन को बाहर रहकर पहरेदारी करने के लिए बोलती है। अंदर आने पर वेंसडे देखती है कि जोसेफ क्रेक स्टोन का एक बड़ा सा स्टेचू था और साथ ही उनसे जुड़ी हुई बहुत सी चीज़ें भी वहाँ रखी गई थी। यहाँ पर क्रेक स्टोन की याद में एक ओल्ड मीटिंग हाउस भी बनाया गया था। वेंसडे को यहाँ पर एक पेंटिंग दिखाई देती है जो काफ़ी पुरानी, यानी कि जोसेफ क्रेग स्टोन के समय की थी। लेकिन जब वेंसडे ध्यान से उस पेंटिंग को देखती है तो उसे उसमें वही लड़की दिखाई देती है जो उसे कुछ दिन पहले कंपटीशन के दौरान फ्लैग लेते समय आई विजन में दिखाई दी थी। उस लड़की के हाथ में एक बुक होती है और जब वेंसडे पास के डिस्प्ले केस में देखती है तो उसे वो बुक मिल जाती है जिसका नाम था बुक ऑफ़ शेडो। लेकिन ये किताब नकली थी और अगले ही पल म्यूज़ियम की गाइड भी आ जाती है जो वेंसडे को यहाँ देखकर उस पर बहुत गुस्सा होती है। वेंसडे जब गाइड अर्लिन से ओरिजिनल बुक के बारे में पूछती है कि वो कहाँ पर है तो अर्लिन वेंसडे को बताती है कि ओरिजिनल बुक कुछ दिनों पहले चोरी हो गई, जिसके बाद इस नकली बुक को यहाँ पर रख दिया गया। अब वेंसडे अर्लिन से पिलग्रिम के असली और पुरानी मीटिंग हाउस के बारे में पूछती है ताकि वो जानकारी इकट्ठा कर सके, लेकिन अर्लिन को पुराने मीटिंग हाउस के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। अगले सीन में हम वेंसडे को टायलर के कॉफ़ी शॉप में देखते हैं, जहाँ पर वो टायलर से मदद मांगने के लिए वहाँ पर आई थी, लेकिन यहाँ पर वेंसडे को जेवियर भी मिलता है, जो एक दिन के लिए वॉलेंटियर के तौर पर शॉप में काम कर रहा था। वेंसडे को टायलर से मिलता देखकर जेवियर बहुत दुखी होता है, क्योंकि वो वेंसडे को लाइक करता था और वो नहीं चाहता था कि वेंसडे और किसी के साथ रहे। अब वेंसडे टायलर से ओल्ड मीटिंग हाउस का पता पूछती है, जिस पर टायलर उसे पता तो बता देता है, लेकिन साथ ही वो वेंसडे को वहाँ से अकेले जाने से मना भी करता है, क्योंकि वहाँ पर ड्रग्स एडिक्ट हो सकते हैं। वेंसडे टायलर की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती और वहाँ अकेले जाने का डिसाइड करती है। वहीं दूसरी तरफ़ इनेड वेंसडे की जगह पर एक एंडिंग शॉप में एजे के साथ काम कर रही होती है। इनेड एजे को लाइक करती है, इसीलिए वो एजे को हिंट देती है कि उसे डेट के लिए पूछे, लेकिन जब एजे इनेड को डेट के लिए नहीं पूछता तो इनेड गुस्से में एजे को सारी बातें बता देती है, जिसके बाद एजे इनेड का इशारा समझ जाता है और उसे डेट के लिए पूछता है, जिससे इनेड बहुत खुश होती है। अगले सीन में हम वेंसडे को देखते हैं जो थिंग के साथ जंगल में उस जगह पर आ जाती है जहाँ पर ओल्ड मीटिंग हाउस था। यहाँ टायलर की कही बात सच हो जाती है और एक ड्रग एडिक्ट वेंसडे पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन थिंग उस आदमी पर हमला करके उसे नॉकआउट कर देता है और वेंसडे मीटिंग हाउस के पास आ जाती है। लेकिन जब वो मीटिंग हाउस की दीवारों को छूती है तो उसे एक बार फिर से एक विजन आता है जिसमें वो उसी लड़की को देखती है जिसे उसने पहले देखा था।
इस लड़की का नाम गुडी एडम होता है। जोसेफ क्रेग स्टोन गाँव वालों से कहता है कि ये और इसके फैमिली मेंबर शैतान की औलाद है और वो गुडी एडम को बाकी के आउटकास्ट और उसके फैमिली मेंबर के साथ मीटिंग हाउस में कैद कर देता है। हालाँकि गुडी एडम गाँव वालों को बताने की कोशिश करती है कि जोसेफ क्रेग स्टोन झूठ बोल रहा है और उसने उनकी ज़मीन पर कब्जा भी किया है, लेकिन गाँव वाले गुडी एडम की बातों पर ध्यान नहीं देते और मीटिंग हाउस में आग लगा देते हैं। गुडी एडम की मॉम गुडी एडम की जान बचाने के लिए उसे वहाँ से भागने के लिए कहती है और खुद आग में जलकर मर जाती है, क्योंकि क्रेग स्टोन ने सभी के हाथ बाँध दिए थे। वेंसडे जब होश में आती है तो वो देखती है कि वहाँ पर वो मॉन्स्टर भी है जो लोगों को मार देता है। इसके बाद वो मॉन्स्टर वहाँ से चला जाता है और जब वेंसडे उस मॉन्स्टर के पैरों के निशान को फॉलो करती है तो उसे पता चलता है कि वो मॉन्स्टर एक इंसान है, क्योंकि उसके पैरों के निशान आगे चलकर एक इंसान के पैरों के निशान में बदल गए थे। अब यहाँ पर जेवियर भी आ जाता है, जिसे देखकर वेंसडे उसे मॉन्स्टर के निशान होने के बारे में बताती है, लेकिन जेवियर को वेंसडे की बातों पर विश्वास नहीं होता, जिसके बाद वेंसडे जेवियर को मॉन्स्टर के फुटप्रिंट दिखाने का फैसला करती है, लेकिन बारिश की वजह से वो निशान मिट गए थे। यहाँ पर जेवियर वेंसडे को बताता है कि उसे भी लग रहा है कि रोहन मर चुका है, क्योंकि जब उसने रोहन से मैसेज में पूछा है कि क्या तुम इस बार भी पिछले साल की तरह स्केटिंग करने के लिए नहीं चलोगे, तो रोहन ने तुरंत रिप्लाई किया, नहीं। लेकिन वास्तविकता तो यह है कि जेवियर कभी रोहन के साथ स्केटिंग के लिए गया ही नहीं था, यानी कि जो रोहन बनकर उससे बात कर रहा था वो एक बहरूपिया था। अगले सीन में हम नेवरमोर के सभी स्टूडेंट्स को एक जगह पर इकट्ठा देखते हैं, जहां पर मेयर जोसेफ क्रेग स्टोन के स्टेचू का आवरण करते हैं, लेकिन इस दौरान वेंसडे के कहने पर थिंग स्टेचू में आग लगा देता है, जिससे स्टेचू जलने लगता है और सभी लोग डरकर वहां से भागने लगते हैं। वेंसडे सब देखकर बहुत खुश होती है। अगले दिन प्रिंसिपल वीमस जब वेंसडे से पूछती है कि तुमने ही क्रेग स्टोन के स्टेचू में आग लगाई थी ना, लेकिन वेंसडे इसे साफ साफ मना कर देती है और प्रिंसिपल से पूछती है कि सब जानते हैं कि क्रेग स्टोन ने हम आउटकास्ट को मारकर टाउन में नॉर्मिस को बसाया था, तो फिर हम सभी के सामने क्रेग स्टोन की इतनी इज्जत करने का ड्रामा क्यों करते हैं। वेंसडे की बात सुनकर वीमस उसे बताती है कि अगर ऐसा करने से नॉर्मिस और आउटकास्ट के रिलेशन अच्छे होते हैं तो हमें ऐसा करना चाहिए। इसके बाद वेंसडे वहाँ से चली जाती है क्योंकि वो वीमस की बातों से एग्री नहीं करती। अगले सीन में हम उस ड्रग एडिक्ट को देखते हैं जिसने वेंसडे को मारने की कोशिश की थी। उसे एक मॉन्स्टर मार देता है, लेकिन उस मॉन्स्टर का वीडियो ड्रग एडिक्ट के कैमरे में कैद हो जाता है। वहीं इनेट जब रेडी होकर डेट के लिए जाती है और एजे का वेट करती है तो एजे वहाँ पर नहीं आता, क्योंकि वो नहाते समय गलती से खुद को आईने में देख लेता है, जिससे वो स्टोन का बन जाता है। इसके बाद हम वेंसडे को देखते हैं जो अपना ब्लॉग लिख रही होती है और अब उसे सभी पर शक होता है क्योंकि मॉन्स्टर कोई भी हो सकता है। शेरिफ को जंगल में इन्वेस्टिगेशन के दौरान उस आदमी का कैमरा मिल जाता है, जिसे वो फॉरेंसिक लैब में लाकर उस मॉन्स्टर का फोटो देख लेते हैं। वहीं मिस थॉर्निल चुपके से नाइट शेड के सीक्रेट रूम में एंटर होती है। प्रिंसिपल वीमस वेंसडे की मॉम की फ़ोटो को जला देती है और वही टायलर सभी से छुपकर अपने बाथ टब में ज़ोर से चिल्लाता है। जेवियर जंगल के बीच में एक कमरे से बाहर निकलता है और उसकी गर्दन पर किसी के पंजों के निशान थे, यानी कि मॉन्स्टर इन सब में से कोई भी हो सकता है। फिर हम देखते हैं कि वेंसडे थिंग के साथ फोरेंसिक लैब में होती है, जहाँ पर वो सभी से छुपकर उस आदमी के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए आई थी, जिसे मॉन्स्टर ने एक दिन पहले जंगल में मारा था। वेंसडे थिंग को मेडिकल रिपोर्ट इकट्ठा करने के लिए बोलती है और खुद उस डेड बॉडी को ढूँढने लगती है। कुछ समय बाद जब वेंसडे को वो डेड बॉडी मिल जाती है तो नोटिस करती है कि मॉन्स्टर ने उस आदमी को बहुत बुरी तरीके से मारा था और साथ ही उसका बायां पैर और अंगूठा भी काट लिया था। अब थिंग को किसी के आने का एहसास होता है और वो जल्दी से इसके बारे में वेंसडे को बताता है, जिसके बाद वेंसडे और थिंग छुप जाते हैं। अब यहाँ पर शेरिफ डॉक्टर के साथ उस आदमी का रिपोर्ट जानने के लिए वहाँ पर आ जाते हैं। डॉक्टर शेरिफ को डेड बॉडी के कटे हुए पैर और उंगलियाँ दिखाते हैं और साथ ही वो शेरिफ को ये भी बताते हैं कि ऐसा हर डेड बॉडी के साथ हुआ है, यानी कि मॉन्स्टर किसी को मारने के बाद उसका एक बॉडी पार्ट काट कर अपने साथ रख लेता है। शेरिफ डॉक्टर से कहते हैं कि इसका पोस्टमार्टम रिपोर्ट आए तो सबसे पहले मुझे बताना और साथ ही मीडिया को इन सबसे दूर रखना। इसके बाद शेरिफ वहाँ से चले जाते हैं और जब डॉक्टर को एक लॉकर में वेंसडे मिलती है तो डॉक्टर को लगता है कि वो भी बाकी की डेड बॉडी की तरह एक डेड बॉडी है, इसीलिए वो भी लैब में चले जाते हैं। अगले सीन में हम मिस थॉर्नहिल को देखते हैं, जो अपने क्लास में सभी से कार्निवल प्लांट्स के बारे में पूछती है, जिसका आंसर देने के दौरान वेंसडे और बियांका का आपस में आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाता है। अब मिस थॉर्नहिल सभी को एकेडमी में होने वाले एनुअल फ़ंक्शन के बारे में बताती है, जिसका नाम रेवन होता है। मिस थॉर्नहिल की बात सुनकर सभी लोग रेवन में डांस करने और उसे सेलिब्रेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, लेकिन वेंसडे के अंदर इसके लिए कोई उत्सुकता नहीं होती, जिस पर जब जेवियर वेंसडे से कहता है कि तुम्हें भी रेवन में शामिल होना चाहिए, जेवियर की बात सुनकर वेंसडे कहती है कि इससे अच्छा मैं अपने आँखों में सुई चुबाना पसंद करूँगी। यहाँ पर वेंसडे जेवियर के गर्दन के निशान को नोटिस करती है और जब वो जेवियर से उस निशान के बारे में पूछती है तो जेवियर उसे बताता है कि एक एक्सीडेंट के दौरान लग गया। वेंसडे को जेवियर की बातों पर विश्वास नहीं होता क्योंकि एक पंजे का निशान था और अब वेंसडे को जेवियर के ऊपर शक होना शुरू हो जाता है कि ज़रूर कुछ गड़बड़ है, इसीलिए वेंसडे जेवियर के ऊपर नज़र रखना शुरू कर देती है और वो देखती है कि जेवियर सभी से छुप कर जंगल में बने एक सीक्रेट रूम में जाता है। अब जेवियर जब उस रूम से बाहर आता है तो वेंसडे चुपके से रूम के अंदर आ जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि जेवियर ने जंगल में दिखाई देने वाले मॉन्स्टर का ढेर सारा ड्राइंग बनाया था। अब वेंसडे को पूरा विश्वास हो जाता है कि ज़रूर जेवियर का उस मॉन्स्टर से कोई कनेक्शन है। अब इससे पहले कि वेंसडे वहाँ से निकलती, जेवियर वहाँ पर आ जाता है। वो वेंसडे को देखकर उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, जिस पर वेंसडे उसे झूठ बोल देती है कि वो तो सिर्फ उससे रेवन में डांस पार्टनर बनने के लिए पूछने आई थी। वेंसडे की बात सुनकर जेवियर बहुत खुश होता है। इसके बाद वेंसडे डायरेक्टर शेरिफ के पास जाती है और उसे जेवियर द्वारा बनाए गए मॉन्स्टर के ड्राइंग दिखाती है। शेरिफ उस ड्राइंग को देखकर पूरी तरह से हैरान थे क्योंकि वो कैमरे में कैद मॉन्स्टर से बिल्कुल सेम थी। वेंसडे शेरिफ से खुद को इस इन्वेस्टिगेशन का एक पार्ट बनाने के लिए कहती है और वो शेरिफ को बताती है कि वो नेवरमोर की छोटी से छोटी घटना उन्हें बताती रहेगी। लेकिन शेरिफ वेंसडे को बताते हैं कि सबसे पहले कोई ठोस सबूत लाओ, फिर मैं इसके बारे में सोचूंगा। बाहर आने पर वेंसडे को टायलर मिलता है जो वेंसडे से रेवन के बारे में पूछता है क्योंकि उसको लगता है कि वेंसडे उसे पसंद करती है और उसे रेवन में डांस पार्टनर के लिए इनवाइट करेगी। लेकिन जब वेंसडे टायलर को बताती है कि वो जेवियर के साथ रेवन में जा रही है तो टायलर बहुत दुखी होता है, जिस पर वेंसडे टायलर को बताती है कि मैं अभी अपनी लाइफ में काफी ज्यादा उलझी हुई हूँ और मेरे पास इन सब के लिए टाइम नहीं है। अगले सीन में हम इनेट को देखते हैं जो एक कॉफी शॉप में होती है कि तभी वहाँ पर टाउन के मेयर का बेटा लुकस आ जाता है जो इनेट को रेवन में डांस पार्टनर बनने के लिए इनवाइट करता है। अब क्योंकि इनेट पहले से ही एजे से गुस्सा थी क्योंकि डेट वाले दिन वो नहीं आया था, इसलिए वो एजे को जलाने के लिए लुकस को हाँ कर देती है। वहीं दूसरी तरफ वेंसडे यूजिन के साथ उसके बी कैंप में होती है जहां पर उसने लैब से मिले सभी डेड बॉडी के रिपोर्ट को दीवार पर लगाया था और मॉन्स्टर वाली मिस्ट्री को सॉल्व करने की कोशिश कर रही थी। यूजिन वेंसडे को एक शहद का बोतल देकर उससे उसे इनेट को देने के लिए कहता है क्योंकि वो इनेट को पसंद करता है। अब यूजिन जब वेंसडे के पास जेवियर की एक ड्राइंग को देखता है जिसमें जेवियर ने मॉन्स्टर के पीछे एक गुफा को बनाया था तो यूजिन वेंसडे को बताता है कि मैं इस गुफा को जानता हूँ। इसके बाद वेंसडे यूजिन के साथ उस गुफा के पास आ जाती है और जब वो यूजिन के साथ गुफा के अंदर आती है तो उसे वहाँ पर बहुत सी इंसानी हड्डियाँ मिलती है जो जरूर उन लोगों की थी जिन्हें मॉन्स्टर ने मारा था। गुफा में वेंसडे को मॉन्स्टर का एक टूटा हुआ दांत भी मिलता है जिससे वेंसडे बहुत खुश होती है। इसके बाद वेंसडे वापस से जेवियर के सीक्रेट रूम में आ जाती है जहां पर वो जेवियर का ब्लड सैंपल लेने की कोशिश करती है क्योंकि वो मॉन्स्टर के दांत और जेवियर के ब्लड के डीएनए को मैच करा के ये पता लगाना चाहती है कि आखिर जेवियर ही मॉन्स्टर है या नहीं। अब यहाँ पर जेवियर भी आ जाता है जिससे वेंसडे मॉन्स्टर्स के पेंटिंग के बारे में पूछती है कि आखिर इन पेंटिंग को बनाने के पीछे का तुम्हारा मोटिवेशन क्या है, जिस पर जेवियर वेंसडे को बताता है कि उसे वो मॉन्स्टर अक्सर रात के सपने में दिखाई देता है, जिसके बाद वो उस मॉन्स्टर का पेंटिंग बना देता है। यहाँ पर जेवियर वेंसडे को यह भी बताता है कि उसी मॉन्स्टर्स में से एक मॉन्स्टर ने पेंटिंग से बाहर निकलकर उस पर हमला किया था, जिसकी वजह से उसके गर्दन पर यह निशान बन गया। वेंसडे को जेवियर की बातों पर विश्वास नहीं होता, इसलिए वो जेवियर से पूछती है कि तुम्हें मॉन्स्टर के लोकेशन के बारे में कैसे पता चला। वेंसडे की बात सुनकर जेवियर समझ जाता है कि वेंसडे को उस पर शक है और पिछली बार भी वो अपने शक को दूर करने के लिए आई थी। जेवियर को यह सब जानकर बहुत दुख होता है और वो गुस्से में वेंसडे को वहाँ से बाहर निकाल देता है। अब क्योंकि वेंसडे का काम तो हो गया था, इसीलिए सबसे पहले शेरिफ के पास आती है और उनसे दांत और ब्लड के डीएनए को मैच करवाने के लिए बोलकर वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वेंसडे यूजिन से मिलती है और उसके साथ मिलकर एक प्लान बनाती है कि जब रेवन के दिन सभी लोग नेवरमोर एकेडमी में होंगे तो यूजिन मोस्टर के केव पर नज़र रखेगा और जब मोस्टर अपने केव से बाहर आएगा तो इन्हें पता चल जाएगा कि मोस्टर कौन है। अब क्योंकि जेवियर वेंसडे से गुस्सा है, इसीलिए वो बियांका के साथ रेवन में जाने का डिसाइड करता है। अब रेवन फेस्टिवल का दिन आ ही जाता है, जहाँ पर सभी बहुत खुश होते हैं। अब मिस थोर्निल जब प्रिंसिपल विमस से पूछती है कि आप जब पढ़ती थी तो आपका रेवन एक्सपीरियंस कैसा रहा, जिस पर विमस बताती है कि बहुत बुरा रहा, क्योंकि मैंने जिस लड़के को पार्टनर बनाने के लिए प्रपोज किया था, उसने किसी और लड़की के लिए मुझे मना कर दिया था और वो लड़की कोई और नहीं, बल्कि वेंसडे की मॉम मोटिशिया थी। वहीं दूसरी तरफ़ थिंग ने वेंसडे को इम्प्रेस करने के लिए किसी तरह पैसों का इंतज़ाम करके वेंसडे का फेवरेट सूट खरीदा था और साथ ही उसने टाइलर को एक लेटर भी लिखकर भेज दिया था और उससे रेवन में वेंसडे का पार्टनर बनने के लिए कहा था। लेटर मिलने के बाद टाइलर भी खुशी खुशी वहाँ पर आ जाता है, लेकिन यूजिन वेंसडे को टाइलर के साथ रेवन में जाते हुए देख लेता है, जिससे वो बहुत दुखी होता है, क्योंकि वेंसडे ने उससे कहा था कि वो रेवन में नहीं जाएगी। वेंसडे यूजिन को देखकर उसे समझाती है कि हम अगले दिन मॉन्स्टर की गुफा का इन्वेस्टिगेशन करने के लिए चलेंगे, लेकिन यूजिन गुस्से में अकेले ही निकल जाता है। पार्टी में जेवियर वेंसडे और टाइलर को साथ में देखकर बहुत दुखी होता है और इनेट भी लुकस के साथ मिलकर खूब एंजॉय कर रही होती है और एजे को जलाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि एजे भी अपने एक पार्टनर के साथ पार्टी में आया था। वहीं दूसरी तरफ़ हम लुकस के दोस्तों को देखते हैं, जिन्होंने वेंसडे से बदला लेने के लिए रेवन की पार्टी को खराब करने का प्लान बनाया था और वो पूरी पार्टी में रेड पेंट की बारिश कर देते हैं, जिसे खून समझकर सभी इधर उधर भागने लगते हैं, लेकिन वेंसडे इस चीज़ को खूब एंजॉय करती है। वहीं दूसरी तरफ़ यूजिन अकेले ही जंगल में मोस्टर के ऊपर नज़र रख रहा था और वो देखता है कि केव के पास कोई शख्स आता है जो केव में आग लगा देता है, लेकिन वो शख्स यूजिन को भी देख लेता है, जिसके बाद यूजिन अपनी जान बचाकर वहाँ से भागने लगता है। अब पार्टी में वेंसडे को भी एक विजन आता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि यूजिन खतरे में है।
और वो इसके बारे में मिस थोर्नहिल को बताकर यूजिन को बचाने के लिए निकल पड़ती है। अब इनेट को जब पता चलता है कि लुकस ने ही अपने दोस्तों के साथ मिलकर पार्टी को खराब किया है तो वो बहुत दुखी होती है और अब लुकस के दोस्त इनेट को बुली करने लगते हैं कि तभी वहाँ पर एजेक आ जाता है जो उन्हें वहाँ से भगा देता है। इसके बाद एजेक इनेट को बता देता है कि डेट वाले दिन वो खुद की गलती से स्टोन में बदल गया था, इसीलिए नहीं आ पाया था। एजे की बात सुनकर इनेट बहुत खुश होती है। वहीं दूसरी तरफ यूजीन अपनी जान बचाकर भाग रहा होता है और एक पेड़ के पास छुप जाता है, लेकिन तभी मॉन्स्टर यूजीन पर हमला करके उसे मार देता है। अब वेंसडे भी मिस थोर्नहिल के साथ वहाँ पर आ जाती है, जो यूजीन की ऐसी हालत देखकर बहुत दुखी होती है। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि वेंसडे अपने डेट यानी गोमेज एडम का क्राइम रिपोर्ट कार्ड लेकर ये सोच रही थी कि वो अपने डेट को जितना मासूम समझती थी वो उतने मासूम है नहीं, क्योंकि जब वो नेवरमोर एकेडमी में पढ़ा करते थे तो उनके ऊपर मर्डर का आरोप लगा था। इसके बाद टाइम शिफ्ट होता है और हम 1990 के हेलोवीन की रात का सीन देखते हैं, जब वीमस एकेडमी के ग्राउंड में आती है तो उसके सामने गेरेट की डेड बॉडी गिरती है और ऊपर गोमेज एडम खड़ा होता है जिसके हाथ में एक तलवार थी। मिस वीमस ये सब देखकर पूरी तरह से डर जाती है और जब शेरिफ वहाँ पर आते हैं तो मिस वीमस उन्हें बताती है कि गोमेज ने जरूर मोर्टिशिया के लिए ही गेरेट का खून किया होगा, क्योंकि वो दोनों मोर्टिशिया के लिए आपस में लड़ते थे। अगले सीन में हम प्रेजेंट टाइम का समय देखते हैं, जहां पर नेवरमोर एकेडमी में पेरेंट्स वीकेंड इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया होता है, जिसमें नेवरमोर एकेडमी में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को बुलाया गया था। इस इवेंट में वेंसडे के मॉम डैड और उसका छोटा भाई पक्सली भी आए होते हैं। इवेंट शुरू होता है और प्रिंसिपल वीमस सभी को बताती है कि आपने हमारे एक स्टूडेंट यूजीन के साथ हुई दुखद घटना के बारे में सुना होगा, लेकिन अब यूजीन की हालत में सुधार है, वो जल्द ही ठीक हो जाएगा। हमें ऐसी अच्छी बातों को याद रखना चाहिए और पेरेंट्स वीकेंड को सफल बनाना चाहिए। प्रिंसिपल वीमस की बातें सुनकर वेंसडे बिल्कुल भी खुश नहीं होती, क्योंकि वो यूजीन के साथ हुई घटना के लिए खुद को जिम्मेदार मान रही थी। इनेट वेंसडे को समझाती है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और जंगल के मॉन्स्टर ने भी काफी दिनों से किसी पर हमला नहीं किया। इसके बाद वेंसडे अपने पेरेंट्स से मिलती है और उनसे थिंग और अपने ऊपर हुए जानलेवा हमलों के बारे में बताती है। वेंसडे की बातें सुनकर उसके मॉम डैड बहुत खुश होते हैं, क्योंकि इसका मतलब था कि वेंसडे को फाइनली नेवरमोर एकेडमी पसंद आ रही है। इसके बाद वेंसडे के पेरेंट्स वेंसडे के साथ प्रिंसिपल वीमस के ऑफिस में आ जाते हैं, जहां पर मोर्टिशिया अपने बेच की ईयर बुक देखकर बहुत खुश होती है, क्योंकि ईयर बुक से उसकी कई पुरानी यादें जुड़ी हुई थी। लेकिन मोर्टिशिया ये देखकर हैरान हो जाती है कि ईयर बुक से उसकी फोटो गायब है। मोर्टिशिया जब इसके बारे में वीमस से पूछती है तो मोर्टिशिया को बताती है कि मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती। वीमस वेंसडे के पेरेंट्स को बताती है कि वेंसडे को अभी तक नेवरमोर एकेडमी में अच्छे से एडजस्ट होने में प्रॉब्लम हो रही है, तो क्यों ना तुम पूरी फैमिली वेंसडे की थेरेपिस्ट डॉक्टर के साथ एक फैमिली सेशन अटेंड करो।
जिससे डॉक्टर को वेंसडे के बारे में और अधिक जानकारी मिलेगी और वो वेंसडे की मदद कर पाएगी। प्रिंसिपल वीमस की बात सुनकर गोमेज एडम इसके लिए राजी हो जाते हैं और वो काफी ज्यादा एक्साइटेड भी थे, लेकिन मोर्टिशिया इसके लिए राजी नहीं थी क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि वो अपने घर की पर्सनल बातें किसी डॉक्टर के साथ शेयर करें। अब गोमेज किसी तरह मोर्टिशिया को थेरेपी सेशन के लिए राजी कर लेते हैं। अगले सीन में हम इनेट को देखते हैं जो अब अपने पेरेंट्स से मिलती है तो इनेट की मोम उससे पूछती है कि तुम अभी तक वेयरवोल्फ बन पाई हो या नहीं, जिस पर इनेट नाम में जवाब देती है। इनेट की बात सुनकर उसकी मोम उसे एक समर कैंप में डालने की बात करती है, जहां पर इनेट जैसे बच्चों को वेयरवोल्फ में ट्रांसफॉर्म होने में मदद की जाती थी, लेकिन इनेट समर कैंप में जाने से साफ साफ मना कर देती है। इसके बाद हम बियांका को देखते हैं जो जेवियर के साथ बात कर रही होती है और वो जेवियर को बताती है कि मुझे नहीं लगता कि इस बार भी मेरी मोम मुझसे मिलने आएगी, लेकिन अगले ही पल वहाँ पर बियांका की मोम आ जाती है, जिन्हें देखकर बियांका पूरी तरह से हैरान होती है क्योंकि बियांका की मोम कई सालों के बाद उससे मिलने आई थी। बियांका की मोम बियांका से वापस घर चलने के लिए कहती है, लेकिन जब बियांका वापस जाने से मना कर देती है तो बियांका की मोम उसे धमकी देती है कि वह सभी को उसका सच बता देगी। दरअसल बियांका अपनी मोम और स्टेप फादर से बचकर नेवरमोर एकेडमी में आ गई होती है क्योंकि बियांका की मोम अपनी सायरन पावर की मदद से लोगों को हिप्नोटाइज करके उन्हें मॉर्निंग सॉन्ग नाम के अपने ग्रुप में शामिल करवाती थी, जहां पर वो बड़ी चालाकी से उनके पैसे ठग लिया करती थी। लेकिन अब समय के साथ बियांका की मोम की पावर कम हो रही थी, जिससे वो चाहती थी कि बियांका वापस से घर आ जाए और उनके साथ मिलकर लोगों को मॉर्निंग सॉन्ग में शामिल करे ताकि बियांका की मोम फिर से पहले की तरह लोगों के पैसे ठग सके। अगले सीन में हम वेंसडे और एडम फैमिली को फैमिली थेरेपी सेशन में देखते हैं, जहां पर डॉक्टर एडम फैमिली से कुछ पर्सनल सवाल पूछ रही होती है ताकि वो वेंसडे के बारे में और अधिक जानकारी हासिल कर सके। वेंसडे को शक होता है कि उसके मोम डैड उसे गैरेट की मर्डर वाली बात छुपा रहे हैं, इसीलिए वो अपने मोम डैड से खुद कुछ पर्सनल सवाल पूछने का डिसाइड करती है, जो बात मोर्टिशिया को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो वेंसडे से गुस्सा होकर गोमेज और पक्सली के साथ वहां से चली जाती है। हालांकि गोमेज वेंसडे को गैरेट के मर्डर की सारी बातें बताना चाहते थे, लेकिन मोर्टिशिया उन्हें ऐसा करने से रोक लेती है। अगले दिन वेंसडे अपनी मोम को एक कब्र पर फूल का कांटा चढ़ाते हुए देखती है और जब वो अपनी मोम के वहां से जाने के बाद कब्र के पास जाती है तो उसे पता चलता है कि वो कब्र किसी और की नहीं बल्कि गैरेट की थी। अगले सीन में हम शेरिफ को देखते हैं, जिन्हें खबर मिलती है कि फोरेंसिक लैब के डॉक्टर ने खुद को गोली मारकर सुसाइड कर लिया है और जब वो क्राइम सीन पर पहुंचते हैं तो देखते हैं कि किसी ने लैब के सीसीटीवी पर ब्लैक बबल गम चिपका दिया है, जिससे डॉक्टर के सुसाइड करने का वीडियो सीसीटीवी में कैद नहीं हुआ था। डॉक्टर ने अपने सुसाइड नोट में लिखा था कि वो इस गिल्ड में खुदकुशी कर रहा है कि उसने सालों पहले गैरेट मर्डर केस में झूठी रिपोर्ट बनाई थी। सीसीटीवी पर लगे ब्लैक बबल गम और गेरेट मर्डर केस में डॉक्टर के सुसाइड करने से शेरिफ का पूरा शक गोमेज एडम पर जाता है और वो गोमेज एडम को अरेस्ट कर लेते हैं। मोर्टिशिया गोमेज के अरेस्ट होने से बहुत दुखी होती है। अगले दिन वेंसडे अपने डेट से मिलने के लिए जेल में जाती है, जहां पर गोमेज एडम गेरेट के मर्डर केस की सारी कहानी वेंसडे को बताते हैं कि किस प्रकार उस दिन रेवन की रात थी और गेरेट को यह बात बिल्कुल भी पसंद नहीं थी कि मोर्टिशिया उससे नहीं बल्कि मुझसे प्यार करती है। मुझे और मोर्टिशिया को साथ में देखकर गेरेट पूरी तरह से गुस्से में आ गया और मुझे मारने की कोशिश करने लगा। उस समय मुझे पास में पड़ी एक तलवार दिखाई दी और मुझे लगा कि खुद की जान बचाने के लिए तलवार का इस्तेमाल करने के अलावा मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं है और गलती से मैंने तलवार गेरेट के पेट में घुसा दिया और वो बिल्डिंग से नीचे गिरकर मारा गया। वेंसडे को अपने डेट की बातों पर विश्वास नहीं होता, लेकिन उसे इस बात पर पूरा विश्वास था कि यह मर्डर उसके डेट ने नहीं किया है। इसीलिए वो शेरिफ के पास जाती है और उनसे कहती है कि मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे डेड ने गेरेट का मर्डर नहीं किया और आपको इस केस को और ध्यान से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, क्योंकि ये केस जितना सिंपल लग रहा है उतना है नहीं। वेंसडे की बात सुनकर शेरिफ वेंसडे पर गुस्सा हो जाते हैं और उसे बताते हैं कि गोमेश ने ही गेरेट का मर्डर किया था और आज ये बात हर कोई जानता है। गोमेश ने सिर्फ गेरेट को ही नहीं मारा था बल्कि उसने गेरेट के पूरी फैमिली को मारा था, क्योंकि गेरेट की मौत के बाद उसकी मॉम ने खुदकुशी कर ली और उसकी बेटी भी डूबने की वजह से मारी गई। शेरिफ वेंसडे को सीसीटीवी कैमरे पर मिले ब्लैक बबल गम के बारे में भी बताते हैं जो एडम फैमिली की तरफ इशारा कर रहे थे और साथ ही शेरिफ वेंसडे द्वारा लाए गए सबूत का रिजल्ट भी बताते हैं कि नाखून और ब्लड का डीएनए मैच नहीं हुआ। शेरिफ की बात सुनकर वेंसडे वहां से चली जाती है। अगले सीन में हम पक्सली को एक तालाब के किनारे पर बैठे हुए देखते हैं, जहां पर वेंसडे भी आ जाती है जो पक्सली के साथ मिलकर बम की मदद से तालाब की मछलियों को मारती है और पक्सली को विश्वास दिलाती है कि उनके ढेर को कुछ नहीं होगा। इसके बाद वेंसडे अपनी मॉम मोर्टिशिया के पास आ जाती है जो इस समय नाइट शेड के सीक्रेट लाइब्रेरी में थी। वेंसडे अपनी मॉम से कहती है कि मैं आपकी परछाई बनकर नहीं रहना चाहती, क्योंकि मैं चाहे कुछ भी कर लूं आपके द्वारा बनाए गए पिछले रिकॉर्ड्स को नहीं तोड़ पाऊंगी और मैं ये करना भी नहीं चाहती। मोर्टिशिया वेंसडे को समझाती है कि कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, क्योंकि नाइट शेड का मेंबर बनकर आउटकास्ट और नॉर्मीज के बीच की दूरी को कम करना और आउटकास्ट का बाहर की दुनिया से सुरक्षा करना था। यहाँ पर मोर्टिशिया वेंसडे को बताती है कि नाइट शेड की स्थापना एडम्स फैमिली की एक पूर्वज ने की थी, जिस पर वेंसडे बोलती है कि मैं उनको जानती हूँ, उनका नाम गुडी एडम था और उन्होंने जोसेफ क्रेगस्टोन को मारकर उससे आउटकास्ट का बदला लिया था। वेंसडे गुडी एडम के बारे में ये सब इसलिए जानती थी क्योंकि अपने विजन में गुडी एडम से मिल चुकी थी। वेंसडे जब अपनी मोम को बताती है कि मैं जानती हूँ कि डेड ने गेरेट को नहीं मारा था, तो मोर्टिशिया वेंसडे को उस रात की सारी कहानी बताती है कि किस प्रकार उस रात को गेरेट किसी भी तरह गोमेज को मार देना चाहता था, क्योंकि उसने मोर्टिशिया और गोमेज को एक साथ देख लिया था। गेरेट के मुंह से जाग निकल रहा था और इससे पहले क्यों गोमेज को मारता, मैंने पास में पड़ी तलवार को गेरेट की बॉडी के आर पार कर दिया।
जिससे गेरेट घायल हो गया और बिल्डिंग से गिरकर मारा गया। वेंसडे यहाँ पर नोटिस करती है कि गेरेट के मुंह से झाग निकल रहा था, जिससे उसे शक होता है कि गेरेट के साथ कुछ तो गड़बड़ जरूर था। इसीलिए अपनी मोम के साथ मिलकर गेरेट के कब्र को खोदती है, जिसमें से उसे गेरेट की एक उंगली मिलती है जो अभी तक बिल्कुल सुरक्षित और नीली थी, यानी कि गेरेट की उंगली में पॉइजन लगा हुआ था और पॉइजन की वजह से ही उस रात गेरेट के मुंह से झाग निकल रहा था। गेरेट की बॉडी छूने से वेंसडे को एक विजन आता है, जिसमें वो देखती है कि उस रात गेरेट के डेड ने नेवरमोर के सभी आउटकास्ट को मारने के लिए गेरेट को जहर की एक बोतल दी थी, लेकिन गोमेज के साथ फाइट के दौरान पॉइजन की शीशी टूट गई, जिससे जहर गेरेट की बॉडी में फैल गया और उसके मुंह से झाग निकलने लगा। यानी कि अगर मोर्टिशिया गेरेट को न मारती तो भी जहर की वजह से वो मरने ही वाला था। इसके बाद वेंसडे अपनी मोम के साथ टाउन के मेयर के पास जाती है और वो मेयर से पूछती है कि जब गेरेट का मर्डर हुआ था उस समय आप ही शेरिफ थे और जब आपको पता था कि गेरेट के डेड आउटकास्ट को मारना चाहते हैं और गेरेट की मौत पॉइजन की वजह से हुई थी, तो आपने इस बात को सभी से छुपा कर क्यों रखा और इस केस को दबा दिया। इस पर मेयर कहते हैं कि शेरिफ होने की वजह से उस समय मेरा सबसे पहला फर्ज जेरिको में शांति बनाए रखना था और मैंने ऐसा ही किया। मोर्टिशिया मेयर से कहती है कि अगर गोमेज को पूरे इज्जत के साथ बरी कर दिया जाता है और शेरिफ गोमेज से माफी मांगते हैं तो हम इस बात को सभी से छुपा कर रखेंगे कि गेरेट की मौत में आपका भी हाथ था। मेयर इसके लिए राजी हो जाते हैं और अगले दिन गोमेज को आजाद कर दिया जाता है और साथ ही शेरिफ गोमेज से माफी भी मांगते हैं। अब मोर्टिशिया जब वेंसडे से उसके विजन के बारे में पूछती है तो वेंसडे अपनी मोम को बताती है कि मुझे विजन एक साल पहले से दिखाई दे रहे हैं और मैं अपने विजन को कंट्रोल नहीं कर पाती हूँ। मोर्टिशिया वेंसडे को समझाती है कि हमारे साइकिक विजन हमारे नेचर के हिसाब से आते हैं, जैसे कि मुझे हर समय पॉजिटिव विजन ही आते हैं, लेकिन तुम्हारा दुनिया को देखने का नजरिया अलग है, इसीलिए तुम्हें नेगेटिव और डार्कर विजन आते हैं, यानी कि तुम एक रेवन हो। तुम्हारे विजन मेरे विजन से काफी ज्यादा पावरफुल और खतरनाक है, इसीलिए तुम्हें अपने विजन को कंट्रोल करना सीखना होगा, वरना वो तुम्हें पागल बना देंगे। वेंसडे जब अपनी मोम से अपने विजन को कंट्रोल करने का तरीका पूछती है तो मोर्टिशिया वेंसडे को बताती है कि हमारे कोई पूर्वज हमसे कांटेक्ट करते हैं जो हमें हमारे विजन को कंट्रोल करना सिखाते हैं। अब वेंसडे समझ आती है कि उसके केस में पूर्वज गुडी एडम है। मोर्टिशिया वेंसडे को गुडी एडम से बचकर रहने के लिए कहती है क्योंकि वो काफी ज्यादा पावरफुल और खतरनाक थी। अब मोर्टिशिया वेंसडे को अपने समय का ईयरबुक देती है ताकि वेंसडे नेवरमोर एकेडमी की हिस्ट्री के बारे में और अधिक जान सके। अब वेंसडे जब ईयरबुक को देखती है तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है और जल्दी से प्रिंसिपल वीमस के पास जाती है और उसे 1990 में नेवरमोर के एक टैलेंट शो का फोटो दिखाती है जिसमें मोर्टिशिया और वीमस ने मिलकर परफॉर्म किया था। इस शो में वीमस ने जूलिया गार्लेट का नकल किया था, लेकिन इस दौरान वो पूरी तरह से जूलिया गार्लेट में बदल गई थी, यानी कि वीमस के पास रूप बदलने की पावर है और अब तक वो ही रोवन का रूप लेकर सभी के सामने आ रही थी। वेंसडे की बात सुनकर मिस वीमस उसे बताती है कि कोई भी तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं करेगा, क्योंकि रोहन की फैमिली भी मेरे साथ मिली हुई है। वीमस की बात सुनकर वेंसडे पूरी तरह से चौंक जाती है, जिस पर वीमस वेंसडे को बताती है कि रोहन अपनी पावर को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और उसने तुम्हें मारने की कोशिश भी की, इसीलिए उसकी फैमिली रोहन की मौत की बात दुनिया से छुपा कर रखना चाहती है। प्रिंसिपल वीमस वेंसडे को यह भी बताती है कि मैं ये सब सिर्फ नेवरमोर एकेडमी के रेपुटेशन को बचाने के लिए कर रही हूँ। अगले सीन में हम इनेट को देखते हैं जो अपनी मोम से समर कैंप में जाने से साफ साफ मना कर देती है और उनसे कहती है कि अगर मुझे वेयरवोल्फ में ट्रांसफॉर्म होना होगा तो मैं ऐसे ही ट्रांसफॉर्म हो जाऊंगी, इसके लिए मुझे किसी समर कैंप की जरूरत नहीं है। इनेट के पेरेंट्स भी इनेट की बातों से एग्री करते हैं। वहीं दूसरी तरफ बियांका अपनी मोम के साथ जाने के लिए राजी हो जाती है और उनसे कहती है कि इसके बाद वो अपने पेरेंट्स को देखना भी पसंद नहीं करेगी। वेंसडे और वीमस आपस में बातें कर ही रही थी कि तभी इन्हें बहुत सी आवाजें सुनाई देने लगती है और जब वो ग्राउंड में देखती है तो उन्हें पता चलता है कि किसी ने ग्राउंड में आग लगाकर फायर विल रेन लिखा था। और इसी के साथ एपिसोड फाइव यहीं पर खत्म हो जाता है। अगली रात को वेंसडे जब उसके रूम में होती है तो वो एक रिचुअल परफॉर्म करके गुडी एडम से जुड़ना चाहती थी ताकि वो गुडी एडम से अपने कई सवालों के जवाब हासिल कर सके, लेकिन काफी कोशिश करने के बाद भी वो गुडी एडम से नहीं जुड़ पा रही थी कि तभी वहाँ पर इनेड आ जाती है, जिसे वेंसडे का ऐसा करना बहुत अजीब लग रहा था। अब इनके रूम में कोई एक लेटर फेंकता है जिसमें लिखा था कि अगर सारा सच जानना है तो रात में क्रेक स्टोन के केव में मिलो। वेंसडे लेटर में लिखे मैसेज के मुताबिक रात में क्रेक स्टोन की गुफा में पहुंच जाती है, जहां पर उसे पता चलता है कि यह सब असल में इनेट का प्लान था, क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर वेंसडे का बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहती थी। वेंसडे इन सब पर ज्यादा ध्यान नहीं देती क्योंकि वो कभी भी अपना बर्थडे मनाना नहीं चाहती थी। अब वेंसडे नोटिस करती है कि क्रेक स्टोन के स्टेचू के नीचे लैटिन भाषा में कुछ लिखा हुआ था और जब वेंसडे उसे डिकोड करती है तो उसे पता चलता है कि उसका मतलब fire will rain when I rise था। वेंसडे अपने दोस्तों को बताती है कि अभी कुछ दिनों पहले नेवरमोर के ग्राउंड में किसी ने फायर विल रेन लिखकर आग लगाया था, यानी कि उस घटना और इस मैसेज का कोई कनेक्शन जरूर है। अब वेंसडे जब उस मैसेज को टच करती है तो उसे एक विजन आता है जिसमें वो गुडी एडम से मिलती है। गुडी एडम वेंसडे को एक मेंशन का दरवाजा दिखाते हुए उसे बताती है कि तुम्हें अपने सवालों के जवाब पाने के लिए इस मेंशन को ढूंढना होगा। वेंसडे गुडी एडम से पूछती है कि क्या तुम मुझे मेरी शक्तियों को कंट्रोल करना सिखा सकती हो, जिस पर गुडी एडम वेंसडे को बताती है कि नदी के उफान पर काबू नहीं किया जा सकता, उसमें डूबे बिना तैरना सीखो। वेंसडे गुडी एडम से पूछती है कि क्या तुम हर समय पहेलियों में बात करती हो, जिस पर गुडी एडम वेंसडे से पूछती है कि क्या तुम हर समय आसान जवाब चाहती हो।
गुडी एडम वेंसडे को बताती है कि समय बहुत कम है और क्रेग स्टोन को रोकना है तो इस जगह का रहस्य जानो। अगले सीन में हम वेंसडे को उस मेंशन के गेट का चित्र बनाते हुए देखते हैं, जिसे गुडी एडम ने विजन में दिखाया था। अब यहाँ पर इनेट वेंसडे को एक हैंडमेड स्कार्फ गिफ्ट करती है और उससे कल के सरप्राइज़ के लिए माफ़ी मांगती है। अगले दिन जब वेंसडे शेरी से मिलती है तो उन्हें बताती है कि क्रेक स्टोन और नेवरमोर एकेडमी में कुछ तो कनेक्शन ज़रूर है और उन्हें इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। लेकिन शेरी वेंसडे की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते और वेंसडे को इन सबसे दूर रहने के लिए कहते हैं। इसके बाद वेंसडे टाइलर के पास जाती है और उसे विजन में दिखे मेंशन के गेट का फ़ोटो दिखाकर उस जगह के बारे में पूछती है, लेकिन टाइलर को भी उस जगह के बारे में कुछ पता नहीं था। अगले सीन में हम मेयर को देखते हैं जो नेवरमोर एकेडमी में प्रिंसिपल विमस के साथ थे, जहाँ पर वो विम्स को बताते हैं कि एकेडमी के ग्राउंड में लगे आग से उसके बेटे लूकस का कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि पार्टी वाली घटना के बाद से मेयर ने लूकस को अंडरग्राउंड कर दिया था। यहाँ पर मेयर वीमस से एकेडमी के पास वाले जंगल में हो रहे मर्डर के बारे में भी बात करते हैं, लेकिन प्रिंसिपल वीमस इससे साफ़ साफ़ मना कर देती है कि जंगल में हो रहे मर्डर से नेवरमोर एकेडमी का कोई कनेक्शन है। इसके बाद मेयर गेट्स फैमिली के बारे में और फिर अपने असिस्टेंट से पूछते हैं कि उसने गेट्स मेंशन में लाइट ऑन दिखने वाली बात शेरिफ को बताई थी या नहीं। अगले सीन में हम लुकस को देखते हैं जो नेवरमोर एकेडमी में पनिशमेंट के तौर पर काम कर रहा था। अब यहाँ पर बियांका भी आ जाती है और जब बियांका लुकस के हाथ में अपनी मोम की कम्युनिटी का ब्रेसलेट देखती है तो लुकस से उस ब्रेसलेट के बारे में पूछती है, जिस पर लुकस उसे बताता है कि वो कुछ दिनों से इंटरनेट की मदद से मॉर्निंग सॉन्ग नाम के एक कम्युनिटी से जुड़ गया है और उन्हीं लोगों ने उसे ब्रेसलेट गिफ्ट किया है। लुकस कम्युनिटी में जुड़कर बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि कम्युनिटी के लोग लुकस के सेल्फ हेल्प में उसकी मदद कर रहे थे। बियांका मॉर्निंग सॉन्ग के नाम से तुरंत समझ जाती है कि यह कम्युनिटी तो उसकी मोम चलाती है, जहाँ पर वो अपने अमीर क्लाइंट के पैसे हड़प लेती है और वो लुकस को मॉर्निंग सॉन्ग कम्युनिटी से दूर रहने के लिए कहती है। लुकस को बियांका से बात करके काफ़ी अच्छा लग रहा था, इसीलिए वो बियांका से कॉफ़ी के लिए पूछता है, लेकिन बियांका बिना जवाब दिए ही वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम वेंसडे को हॉस्पिटल में यूजिन के पास देखते हैं, जहाँ पर वेंसडे यूजिन को हेलोवीन की रात फेस्टिवल में जाने के लिए सॉरी बोलती है, क्योंकि अगर वो उस दिन फेस्टिवल में नहीं जाती तो यूजिन अकेले जंगल में नहीं जाता और उसका ये हाल नहीं होता। वेंसडे यूजिन को अपनी पूर्वज गुडी एडम के बारे में भी बताती है कि तभी वहाँ पर डॉक्टर किनबोट आ जाती है, जो यूजिन को देखने के लिए आई थी और यूजिन के लिए फ्लावर लाई थी। वेंसडे जब डॉक्टर किनबोट से पूछती है कि आप यहाँ क्यों आई है तो डॉक्टर किनबोट वेंसडे को बताती है कि मैं यूजिन की मोम के लिए आई हूँ, क्योंकि उनको कुछ समय के लिए घर जाना था, इसीलिए उनकी जगह मैं यहाँ पर आ गई और यूजिन के लिए फ्लावर भी ले आई। डॉक्टर किनबोट वेंसडे से गुडी एडम के बारे में पूछती है, क्योंकि उन्होंने वेंसडे को यूजिन से गुडी एडम के बारे में बात करते हुए सुन लिया था। वेंसडे डॉक्टर किनबोट को बताती है कि वो मेरी दूर की कजन है और वहाँ से निकल जाती है। अब वेंसडे जेवियर के पास आ जाती है और उसे भी उसी मेंशन का गेट दिखाकर उसके बारे में पूछती है, जो गुडी एडम ने विजन में वेंसडे को दिखाया था। जेवियर उस गेट को देखकर तुरंत पहचान जाता है क्योंकि वो मेंशन जेवियर के रास्ते में पड़ता था। यहाँ पर वेंसडे को अपनी पेंटिंग भी मिलती है, जिस पर जेवियर वेंसडे को बताता है कि वो हेलोवीन नाइट को उसे भूल नहीं पा रहा था, इसीलिए उसने वेंसडे की पेंटिंग बनाई थी। अगले सीन में हम बियांका और लुकस को देखते हैं, जो एक कैफे में साथ साथ बैठे हुए थे। बियांका और लुकस एक दूसरे को अपनी लाइफ की प्रॉब्लम शेयर करते हैं और जल्द ही एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अब क्योंकि वेंसडे को उस गेट के बारे में पता चल गया था, इसीलिए उस मेंशन में आकर इन्वेस्टिगेशन करने लगती है। यह मेंशन किसी और का नहीं बल्कि गेट्स फैमिली का था, जो सालों से बंद पड़ा था। अब यहाँ पर टाउन के मेयर भी आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वेंसडे छुप जाती है। इसके बाद मेयर शेरिफ को कॉल करके कॉफी शॉप में बुलाते हैं, क्योंकि उन्हें गेट्स फैमिली के बारे में शेरिफ को कुछ बताना था। वेंसडे भी छुपकर मेयर की बात सुन लेती है और वो मेयर को फॉलो करने लगती है। अब मेयर जब शेरिफ से मिलने के लिए कैफे में आते हैं तो सामने से आ रही एक कार मेयर को धक्का दे देती है, जिससे मेयर नीचे गिर जाते हैं और पूरी तरह से घायल हो जाते हैं। मेयर को हॉस्पिटल लाया जाता है। अब क्योंकि वेंसडे भी क्राइम सीन पर मौजूद थी, इसीलिए शेरिफ वेंसडे से पूछताछ करते हैं। वेंसडे शेरिफ को बताती है कि मेयर को गेट्स मेंशन में जरूर कुछ मिला था और हो सकता है कि गेट्स फैमिली का कोई मेंबर ये सब कर रहा हो। वेंसडे की बात पर शेरिफ को विश्वास नहीं होता, क्योंकि गेट्स फैमिली के सभी मेंबर तो कई सालों पहले ही मर गए थे। नेवरमोर में वापस आने पर प्रिंसिपल विम्स वेंसडे पर काफी ज्यादा गुस्सा होती है, क्योंकि मेयर के एक्सीडेंट सीन पर मौजूद होने से टाउन के लोगों को वेंसडे और नेवरमोर एकेडमी पर शक होता है कि मेयर के एक्सीडेंट में वेंसडे का हाथ है। प्रिंसिपल विमस वेंसडे को कुछ दिनों तक एकेडमी में ही रहने के लिए कहती है। अब वेंसडे किसी भी तरह से गेट्स फैमिली के मेंशन में जाकर इन्वेस्टिगेशन करना चाहती थी, इसीलिए इनेट और टायलर को यह कहकर गेट्स फैमिली के मेंशन में चलने के लिए कहती है कि वो अपना बर्थडे गेट्स फैमिली के मेंशन में मनाना चाहती है। वेंसडे थिंग को अपने रूम में ही रहने के लिए बोलती है। कुछ समय बाद जब जेवियर वेंसडे को ढूंढते हुए उसके रूम में आता है तो थिंग उसे बता देता है कि वेंसडे इनेट और टायलर के साथ गेट्स मेंशन में गई है। अगले सीन में हम वेंसडे को देखते हैं जो टायलर और इनेट के साथ गेट्स मेंशन के अंदर आ जाती है, जहां पर गैराज में इन्हें वो कार मिलती है जिसने मेयर को धक्का दिया था, यानी कि वो शख्स इसी जगह पर रहता है जिसने मेयर को धक्का दिया था। इसके बाद ये लोग अंदर आ जाते हैं, जहां पर वेंसडे को जोसेफ क्रेगस्टोन की एक सीक्रेट पेंटिंग मिलती है, जहां पर लिखा था ब्लड will rain. और कुछ ऐसा ही नेवरमोर एकेडमी के ग्राउंड में भी किसी ने आग लगाकर लिखा था, यानी कि इन सब का कोई कनेक्शन तो जरूर है। यहाँ पर वेंसडे नोटिस करती है कि कुछ समय पहले ही वहाँ पर एक कैंडल जल रही थी जिसे अब बुझा दिया गया था, यानी कि कोई तो यहाँ पर ज़रूर रहता है। और अब सवाल ये होता है कि जब गेट्स फैमिली के सारे मेंबर सालों पहले ही मारे गए थे तो यहाँ पर कौन रहता है? अब टायलर नीचे के फ्लोर पर सबूत ढूँढने की कोशिश करता है और वेंसडे इनेट के साथ ऊपर के फ्लोर पर आ जाती है, जहाँ पर उसे एक साफ़ सुथरा रूम मिलता है, यानी कि मेंशन में रहने वाला व्यक्ति इसी रूम में रहता है। रूम में इन्हें एक म्यूज़िक बॉक्स भी मिलता है, जिस पर एलजी लिखा था। वेंसडे एलजी के लोगों को देखकर तुरंत समझ जाती है कि ये गेरेट की बहन लोरा गेट्स के नाम का लोगो है। अब अचानक से इन्हें टायलर की आवाज़ सुनाई देती है, जो इन्हें बताता है कि मॉन्स्टर वहाँ पर आ चुका है। अब इससे पहले कि वेंसडे और इनेट कुछ समझ पाती, मॉन्स्टर मेंशन के अंदर आ जाता है और इनके ऊपर हमला करना शुरू कर देता है। अब इनेट और वेंसडे किसी तरह अपनी जान बचाकर वहाँ से भागने लगती है, लेकिन इस दौरान वो एक ऐसे कमरे में आ जाती है जहाँ पर उन लोगों के बॉडी पार्ट्स रखे हुए थे जिन्हें आज तक मॉन्स्टर ने मारा था और पोस्टमार्टम के दौरान उनके वो बॉडी पार्ट्स गायब थे, यानी कि मॉन्स्टर को कंट्रोल करके लोगों को मारने वाला शख्स इसी जगह पर रहता है और वो कोई और नहीं, बल्कि गेरेट की बहन लोरा गेट्स है। अब मॉन्स्टर यहाँ पर भी आ जाता है, जिसके बाद वेंसडे इनेट के साथ वहाँ से भागने लगती है। बाहर आने पर इन्हें टायलर मिलता है, जिसे मॉन्स्टर ने घायल कर दिया था। अब यहाँ पर वेंसडे को ढूंढता हुआ जेवियर भी वहाँ पर आ जाता है, लेकिन वेंसडे का पूरा शक जेवियर के ऊपर ही होता है, क्योंकि जब भी मॉन्स्टर वेंसडे पर हमला करता है, कुछ समय बाद वहाँ पर जेवियर ज़रूर आ जाता है, यानी कि कहीं जेवियर ही तो मॉन्स्टर नहीं है। अगले सीन में हम वेंसडे को टायलर के साथ उसके घर पर देखते हैं, जहाँ पर इनेट और जेवियर भी थे। अब यहाँ पर टायलर के डेड यानी कि टाउन के शेरिफ भी आ जाते हैं, जो टायलर को घायल देखकर वेंसडे पर बहुत गुस्सा होते हैं, क्योंकि वेंसडे ने अपने साथ ही बाकी लोगों को भी खतरे में डाला था। वेंसडे टायलर को गेट्स मेंशन में मिले सबूत के बारे में शेरिफ को बताती है, लेकिन शेरिफ को वेंसडे की बातों पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि जब शेरिफ गेट्स फैमिली के मेंशन की इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो उन्हें वहाँ पर कुछ नहीं मिलता। शेरिफ वेंसडे इनेट और जेवियर को वापस से नेवरमोर एकेडमी में ले आते हैं और वो वेंसडे को अपने बेटे टायलर से दूर रहने के लिए बोलते हैं। एकेडमी में प्रिंसिपल वीमस वेंसडे पर बहुत गुस्सा होती है, क्योंकि वेंसडे ने एक बार फिर से खुद को और अपने साथियों को खतरे में डाला था। वेंसडे वीमस को जोसेफ क्रेग स्टोन की पेंटिंग दिखाते हुए उसे बताती है कि क्रेग स्टोन फिर से वापस आ रहा है और वो पूरे नेवरमोर को खत्म कर देगा। वेंसडे की बात सुनकर प्रिंसिपल वीमस वेंसडे को एक और मौका देती है अपनी बात साबित करने के लिए। अब वेंसडे जब वापस से अपने कमरे में आती है तो देखती है कि इनेट अपना सामान पैक कर रही थी, यानी कि अब वो वेंसडे के साथ नहीं रहना चाहती। और इनेट गुस्से में वेंसडे को बोलती है कि तुम्हें अपने अलावा किसी और की चिंता नहीं रहती।
और तुम हर समय अपने इन्वेस्टिगेशन के बारे में सोचती रहती हो। इनेट के जाने के बाद वेंसडे बिल्कुल अकेली हो जाती है और आज वो पहली बार खुद को अकेला फील कर रही थी, क्योंकि इससे पहले तो वो अपने अकेलेपन को एंजॉय किया करती थी। अब वेंसडे को याद आता है कि विजन में गुडी एडम ने उसे बताया था कि उसे अकेले रहना सीखना होगा और शायद यही उसकी किस्मत में लिखा है। अब वेंसडे जब उस म्यूज़िक बॉक्स को खोलती है जो उसे गेट्स फैमिली के मेंशन में मिला था तो उसे उसके अंदर अपनी फ़ोटो मिलती है जो किसी ने चुपके से खींचा था। वहीं दूसरी तरफ़ मेयर अभी भी हॉस्पिटल में एडमिट थे, लेकिन कोई उन्हें हॉस्पिटल में ही मार डालता है। अगले दिन जब टाउन में मेयर का फ्यूनरल किया जाता है तो वहाँ वेंसडे नोटिस करती है कि कोई तो उस पर नज़र रख रहा है और जब वेंसडे जंगल के बीच में उस आदमी का पीछा करती है तो उसे पता चलता है कि आदमी कोई और नहीं, बल्कि वेंसडे के अंकल फेस्टो थे। वेंसडे अपने अंकल फेस्टो से काफ़ी ज़्यादा क्लोज होती है। फेस्टो बोस्टन में कोई क्राइम करके भागा होता है, इसीलिए उसे छुपने के लिए एक सेफ़ जगह की तलाश थी। वेंसडे अपने अंकल को यूजीन के बी हाउस में ले आती है, क्योंकि उससे सेफ़ जगह कहीं और नहीं थी। अब वेंसडे जब अंकल फेस्टो को नेवरमोर के मोस्टर का फ़ोटो दिखाती है तो तुरंत ही उस मोस्टर को पहचान जाते हैं और वो वेंसडे को बताते हैं कि एक हाइट है। हाइट दरअसल नेवरमोर में पढ़ने वाले बाकी के आउटकास्ट की तरह एक आउटकास्ट होते हैं, जो दिखने में तो किसी नॉर्मल इंसान की तरह ही लगते हैं, लेकिन जब कोई किसी केमिकल या किसी और तरीके से उन्हें अनलॉक कर देता है तो अपने मॉन्स्टर फॉर्म में आ जाते हैं और अपने मालिक के प्रति वफादार होते हैं। अंकल फेस्टो वेंसडे को यह भी बताते हैं कि हाइट डेड बॉडी की तरफ़ अट्रैक्ट होते हैं। वेंसडे अपने अंकल से कहती है कि मुझे हाइट के बारे में कुछ भी पता नहीं है, क्योंकि नेवरमोर में उनके बारे में कोई भी जानकारी अवेलेबल नहीं है। वेंसडे के अंकल उसकी बात सुनकर उसे नेवरमोर के फाउंडर फोकनर की डायरी पढ़ने का सजेशन देते हैं, क्योंकि फोकनर ने नेवरमोर को स्थापित करने के पहले दुनिया के सारे आउटकास्ट के ऊपर research किया और उन्हें जो भी जानकारी मिली उसे उन्होंने अपनी डायरी में लिखा, जो इस समय नेवरमोर के नाइट शेड कम्युनिटी की सीक्रेट लाइब्रेरी में रखी हुई है। नेवरमोर एकेडमी में वापस आकर वेंसडे फोकनर की डायरी हासिल करने के लिए रात के समय नाइट शेड के सीक्रेट लाइब्रेरी में आ जाती है, जहाँ पर उसे जेवियर मिलता है, जो पहले से ही वहाँ पर मौजूद था, क्योंकि जेवियर नाइट शेड कम्युनिटी का एक मेंबर होता है। यहाँ पर जेवियर और वेंसडे के बीच में आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाता है, क्योंकि जेवियर का कहना था कि वेंसडे उसके ऊपर विश्वास नहीं करती और वही वेंसडे का कहना था कि जब भी मॉन्स्टर का हमला होता है तो जेवियर आसपास ही होता है, इसीलिए जेवियर पर विश्वास नहीं कर सकती। अब जेवियर गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। जेवियर के वहाँ से जाने के बाद वेंसडे अपने अंकल फेस्टो के साथ मिलकर लाइब्रेरी के एक हिडन लॉकर के अंदर से फोकनर की डायरी निकालती है, जिसमें हाइट्स के बारे में डिटेल से बताया गया था। डायरी में यह भी लिखा था कि ह्यूमन फॉर्म में हाइट्स की आर्टिस्टिक स्किल काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। वेंसडे जब ये जानती है तो उसका शक जेवियर पर और भी बढ़ जाता है, क्योंकि जेवियर भी एक अच्छा आर्टिस्ट था।
जो बेहतरीन पेंटिंग्स बनाता था। अब वेंसडे जेवियर का पीछा करना शुरू कर देती है और जब एक दिन वो जेवियर को डॉक्टर किनबोर्ड से अकेले में मिलते हुए देखती है तो उसे विश्वास हो जाता है कि ज़रूर डॉक्टर किनबोर्ड ने ही साइकोलॉजी की मदद से जेवियर के मॉन्स्टर फॉर्म को अनलॉक किया है। इसके बाद वेंसडे इस बात को बताने के लिए प्रिंसिपल विम्स के ऑफ़िस में जाती है, लेकिन वह मिस किनबोर्ड पहले से ही मौजूद थी, जो वेंसडे को देखकर उससे उसके थेरेपी सेशन के बारे में पूछने लगती है, जिसकी वजह से वेंसडे प्रिंसिपल विमस को डॉक्टर किनबोर्ड के बारे में नहीं बता पाती। अगले सीन में हम वेंसडे को अपने अंकल फेस्टर के साथ उस कैफ़े में बैठे हुए देखते हैं, जिस कैफ़े में टायलर काम करता है। वेंसडे यहाँ पर हाइट्स के बारे में पढ़ रही थी। वेंसडे इसके बारे में टायलर को भी बताती है। अब यहाँ पर टायलर के डेट यानी कि शेरिफ भी आ जाते हैं, जो वेंसडे के अंकल फेस्टर को ढूंढ रहे थे, क्योंकि अंकल फेस्टर एक बैंक में रोबरी करके वहाँ आए थे, लेकिन मौका पाकर फेस्टर वहाँ से निकल जाता है। अब टायलर जब वेंसडे से डेट के लिए पूछता है तो वेंसडे इसके लिए राज़ी हो जाती है। वापस आकर वेंसडे को पता चलता है कि अभी नेट ने हमेशा के लिए अपना रूम शिफ्ट करवा लिया है, यानी कि अब वो वेंसडे के साथ नहीं रहेगी, जिससे वेंसडे काफ़ी ज़्यादा दुखी होती है। रात में वेंसडे थिंग को फॉगनर की डायरी को सेफ़ रखने के लिए बोलकर टायलर के साथ डेट पर चली जाती है। टायलर ने वेंसडे के लिए एक रोमांटिक सी मूवी लगाई होती है और वहाँ का सिचुएशन भी काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक था, जिसकी वजह से वेंसडे और टायलर क्लोज आ जाते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर शेरिफ आ जाते हैं, जो फेस्टर को ढूंढ रहे थे। इसके बाद वेंसडे वापस से नेवरमोर एकेडमी में आ जाती है, लेकिन जब वो अपने रूम में आती है तो वहाँ का नज़ारा देखकर पूरी तरह से हैरान थी, क्योंकि चारों तरफ़ सामान बिखरा पड़ा था और किसी ने थिंग पर हमला करके फोकनर की डायरी चुरा ली थी। इस समय थिंग की हालत भी काफ़ी ज़्यादा खराब होती है, जिसके बाद वेंसडे थिंग को जल्दी से अपने अंकल फेस्टो के पास ले जाती है, जहाँ पर फेस्टो किसी तरह थिंग को वापस से ठीक कर देते हैं। वेंसडे अपने अंकल फेस्टो को सुबह होने से पहले वहाँ से निकल जाने को बोलती है, क्योंकि शेरिफ फेस्टो को चारों तरफ़ ढूंढ रहे थे। इसके बाद वेंसडे प्रिंसिपल विमस के पास आ जाती है, जहाँ पर प्रिंसिपल विमस वेंसडे को बताती है कि हाइट के काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव होने के कारण आज से तीस साल पहले ही उन्हें नेवरमोर से निकाल दिया गया था और इसी वजह से नेवरमोर में हाइट के बारे में मौजूद सारी जानकारियों को मिटा दिया गया था। प्रिंसिपल विमस पहले से ही जानती थी कि जंगल में लोगों को मारने वाला मोस्टर एक हाइट है, क्योंकि वो हाइट के बारे में पहले से ही जानती थी, लेकिन उन्होंने इस बात को सभी से छुपा कर रखा ताकि नेवरमोर एकेडमी को बचाया जा सके और इस मामले में नेवरमोर एकेडमी का नाम ना आए। वेंसडे प्रिंसिपल वीमस की बात सुनकर उन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है, क्योंकि अगर वीमस ने पहले ही इस बात को बता दिया होता तो शायद इतने लोग ना मरते। बाहर आने पर वेंसडे को बियांका मिलती है, जो वेंसडे को अपने साथ नाइट शेड के लाइब्रेरी में ले आती है, जहाँ पर मेयर का बेटा लुकस भी मौजूद था। लुकस वेंसडे को बताता है कि उसके डेड मरने से पहले लोरा गेट्स के बारे में इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, क्योंकि लोगों को सिर्फ़ इतना पता है कि गेट्स फैमिली के साथ लोरा गेट्स की भी डेथ हो गई थी, लेकिन लोरा गेट्स की डेड बॉडी कभी भी किसी को नहीं मिली। लूकस की बात सुनकर वेंसडे समझ जाती है कि ज़रूर लोरा गेट्स अब वापस आ गई है और अपनी फैमिली की मौत का बदला लेना चाहती है। अब क्योंकि वेंसडे ने डॉक्टर किनबोट को अकेले में जेवियर से मिलते हुए देखा था तो उसे शक होता है कि डॉक्टर किनबोट ही लोरा गेट्स है, जो जेवियर की मदद से अपनी फैमिली के मौत का बदला लेना चाहती है। इसीलिए वेंसडे डॉक्टर किनबोट के पास पहुँच जाती है और उनको गेट्स मेंशन में मिले म्यूज़िक बॉक्स को देते हुए बताती है कि तुम ही लोरा गेट्स हो, जो जेवियर की मदद से लोगों को मार रही हो और अपने फैमिली की मौत का बदला लेना चाहती हो। वेंसडे की बात सुनकर डॉक्टर किनबोट पूरी तरह से हैरान होती है और जज को फ़ोन करने लगती है क्योंकि उनको लग रहा था कि वेंसडे अब काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव हो गई है, इसीलिए उसे एसाइलम में रहना चाहिए। अब वेंसडे वहाँ से निकल जाती है। वेंसडे के वहाँ से जाने के बाद डॉक्टर किनबोट वीमस को फ़ोन लगाती है, लेकिन तभी वहाँ पर मोस्टर यानी कि हाइड आ जाता है, जो डॉक्टर किनबोट पर हमला कर देता है। अगले सीन में हम वेंसडे को प्रिंसिपल वीमस और शेरिफ के साथ हॉस्पिटल में देखते हैं, लेकिन यहाँ पर डॉक्टर किनबोट की डेथ हो जाती है, जिससे सभी बहुत दुखी थे। इसके बाद वेंसडे जेवियर के पास जाती है, क्योंकि उसको लग रहा था कि जेवियर ही हाइड है और अपना राज बाहर आने से रोकने के लिए उसने डॉक्टर किनबोट को मार दिया। वेंसडे जेवियर से पूछती है कि तुम डॉक्टर किनबोट के संपर्क में कब से थे? वेंसडे की बात सुनकर जेवियर उसे बताता है कि मुझे थेरेपी की ज़रूरत थी, इसीलिए मैं डॉक्टर किनबोट के संपर्क में था। अब वेंसडे जेवियर से उसके डॉक्टर किनबोट के साथ चलने वाले सीक्रेट थेरेपी रेशन के बारे में पूछने लगती है, जिससे जेवियर वेंसडे पर गुस्सा हो जाता है, क्योंकि वेंसडे ये सब पूछकर जेवियर पर शक कर रही थी। इसके बाद वेंसडे जेवियर के रूम में मौजूद यूजिन के ग्लासेस, रोवन का इनहेलर और डॉक्टर किनबोट का नेकलेस दिखाती है, जो जेवियर के हाइड होने की तरफ़ इशारा कर रहे थे। जेवियर इन सब चीज़ों के अपने कमरे में होने से साफ़ साफ़ मना कर देता है और वो समझ जाता है कि वेंसडे ही ऐसा करके उसे फंसाना चाहती है, क्योंकि वेंसडे को जेवियर के ऊपर शक था। अब यहाँ पर पुलिस भी आ जाती है जो जेवियर को पकड़कर वहाँ से ले जाती है। अब वेंसडे जब वापस से नेवरमोर एकेडमी में आती है तो उसे पता चलता है कि एनेट वापस से वेंसडे के साथ रहने के लिए आ गई है, जिससे वेंसडे को थोड़ा अच्छा लगता है। अब इनेट जब वेंसडे से टाइलर के साथ डेट पर जाने वाली बात पूछती है तो वेंसडे टाइलर से मिलने के लिए निकल पड़ती है। अब वेंसडे और टाइलर काफ़ी ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं, क्योंकि अब वेंसडे भी टाइलर को पसंद करने लगी थी और वो टाइलर को किस करती है। टाइलर को किस करने से वेंसडे को एक विजन आता है, जिसमें वो डॉक्टर किनबोट की मौत देखती है और साथ ही वो टाइलर को उस मॉन्स्टर के रूप में भी देखती है, जिसने डॉक्टर किनबोट को मारा था, यानी कि हाइट जेवियर नहीं, बल्कि टाइलर है और उसी ने अब तक सभी लोगों को मारा है। वेंसडे जानकर पूरी तरह से हैरान होती है और टाइलर को कुछ बोले बिना ही वहाँ से निकल जाती है। अगले दिन हम वेंसडे को जंगल में देखते हैं, जहाँ पर उसने टायलर को भी बुलाया था। वेंसडे टायलर को बता देती है कि मुझे पता है कि हाइट कोई और नहीं, बल्कि तुम हो, क्योंकि जब पहली बार वो मीटिंग हाउस के पास गई थी तो सिर्फ़ टायलर को इसके बारे में पता था और उसने वेंसडे का पीछा भी किया था और रेवन वाले दिन भी टायलर को यूजीन के केव जाने वाली बात पता थी और ये बात उसने डॉक्टर किनबोर्ड को बता दी और जब यूजीन ने डॉक्टर किनबोर्ड को केव जलाते हुए देखा तो टायलर ने सबूत मिटाने के लिए यूजीन पर हमला कर दिया। गेट्स मेंशन में सबसे पहले टायलर ने सबसे अलग होकर झूठ में आवाज़ दिया कि मॉन्स्टर आ गया है और फिर खुद मॉन्स्टर में ट्रांसफॉर्म होकर उनके ऊपर हमला कर दिया। टायलर पर किसी को शक न हो, इसीलिए टायलर ने खुद को चोट भी पहुंचाई थी। वेंसडे की बात सुनकर टायलर इन सबसे साफ़ साफ़ इनकार कर देता है और कहता है कि मुझे नहीं पता कि तुम किस वजह से मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही हो। वेंसडे यहाँ पर अपने साथ इनेड और नाइट शेड के मेंबर्स को भी लाई थी, जिसके बाद वो सभी मिलकर टायलर को बाँध देती है और टायलर को उसके डेमोन फॉर्म में लाने के लिए वेंसडे उसे टॉर्चर करना शुरू कर देती है। वेंसडे को ऐसा करता देखकर उसके दोस्त उसे ऐसा करने से रोकते हैं, लेकिन वेंसडे अपने फ्रेंड्स को वहाँ से भेज देती है। अगले सीन में हम शेरिफ यानी कि टायलर के डेट को देखते हैं, जो डॉक्टर किनबोर्ड की थेरेपी टेप रिकॉर्डिंग सुन रहे थे, जिससे उन्हें पता चलता है कि टायलर का स्वभाव कुछ दिनों से बदला बदला सा था और जब भी किनबोर्ड टायलर से उसके मोम के बारे में बात करती थी, वो अग्रेसिव हो जाता था कि तभी शेरिफ को प्रिंसिपल विमस का कॉल आता है, जो शेरिफ को जल्द से जल्द वेंसडे को अरेस्ट करने के लिए बोलती है, क्योंकि इनेट और बाकी सभी लोगों ने प्रिंसिपल विमस को बता दिया था कि वेंसडे टायलर को बांधकर उसे टॉर्चर कर रही है। अब शेरिफ प्रिंसिपल विमस और बाकी लोगों के साथ उस जगह पर पहुँच जाते हैं, जहाँ पर वेंसडे ने टायलर को बाँध कर रखा था और वो टायलर को रेस्क्यू कर लेते हैं। अब वेंसडे शेरिफ को बोलती है कि आपको पहले से ही पता था कि टायलर हाइड है और क्या आप तब भी ये जानते थे जब मैंने मॉन्स्टर के नाखून डीएनए टेस्ट के लिए दिए थे। शेरिफ इस बात से साफ़ साफ़ इनकार कर देते हैं और वेंसडे को बोलते हैं कि तुमने असली हाइट जेवियर को पकड़वाने में मेरी मदद की थी, इसीलिए तुम्हें छोड़ रहा हूँ। इसके बाद प्रिंसिपल विमस वेंसडे के साथ वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जाने से पहले टायलर आखिरी बार वेंसडे से मिलता है और उसे बताता है कि हाँ मैं ही मॉन्स्टर हूँ। पहले तो मुझे ये सब याद नहीं रहता था, लेकिन समय के साथ मुझे सब कुछ याद आने लगा और अब मैं लोगों को मारने में एंजॉय करता हूँ। अब कुछ बड़ा होने वाला है। वापस आकर प्रिंसिपल विमस वेंसडे को डांटने लगती है क्योंकि वेंसडे ने अपनी जीत की वजह से खुद को और अपने दोस्तों को खतरे में डाला था। वेंसडे प्रिंसिपल विमस को समझाने की कोशिश करती है कि टायलर एक हाइड है और उसी ने सभी छह लोगों को मारा है और इस समय वो आज़ाद घूम रहा है। वेंसडे की बात सुनकर विमस उससे कहती है कि अगर तुम ये बात पहले मुझे बताती तो शायद हम साथ में मिलकर कुछ कर सकते थे, लेकिन अब इसका कोई फ़ायदा नहीं है और वेंसडे को नेवरमोर एकेडमी से निकाल देती है। अब वेंसडे जेवियर के पास मदद लेने के लिए जाती है, लेकिन जेवियर भी वेंसडे की मदद करने से साफ़ साफ़ मना कर देता है क्योंकि वो उसी की वजह से जेल में कैद था। अब वेंसडे भी नेवरमोर एकेडमी से जाने का डिसाइड कर लेती है और जब वो अपने कमरे में अपना सामान पैक कर रही थी तो इनेड इमोशनल हो जाती है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि वेंसडे नेवरमोर एकेडमी से जाए। वेंसडे इनेड को समझाती है कि हमें कभी भी किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इससे हमें सिर्फ निराशा ही मिलती है। अब इनेड जब वेंसडे को बताती है कि यूजिन को होश आ गया है तो हॉस्पिटल में जाकर यूजिन से मिलने का डिसाइड करती है कि तभी वहाँ पर डॉक्टर थोर्निल आ जाती है, जो वेंसडे को एक प्लांट गिफ्ट में करते हुए बोलती है कि मुझे पूरा विश्वास है कि यह तुम्हारी जर्नी का अंत नहीं है और अभी तुम्हें बहुत कुछ करना है। हॉस्पिटल में यूजिन से मिलने पर यूजिन वेंसडे को बताता है कि मैंने जिस लेडी को गुफा में आग लगाते हुए देखा था उसने रेड बूट पहना था। यूजिन के बात सुनकर वेंसडे तुरंत समझ जाती है कि एकेडमी में सिर्फ मिस थॉर्निल ही रेड बूट पहनती है, जिसके बाद वेंसडे मिस थॉर्निल के पास पहुंच जाती है और उसे कहती है कि तुम ही लोरा गेट्स हो, क्योंकि बचपन में तुम्हारे डैड ने टाउन यानी कि जेरिको के सभी नॉर्मिस और आउटकास्ट के बारे में बताया था, इसीलिए तुम्हें पता था कि टायलर की मॉम एक हाइट थी, यानी कि टायलर भी एक हाइट है। जिसके बाद तुमने केमिकल की मदद से टायलर के मॉन्स्टर फॉर्म को अनलॉक किया और उसका इस्तेमाल अपने फायदे के लिए किया। पहले तो मिस थॉर्निल इस आरोप से साफ साफ इनकार कर देती है, लेकिन अगले ही पल वो इस बात को स्वीकार कर लेती है कि वही लोरा गेट्स है और इन सब के पीछे उन्हीं का हाथ है। अब टायलर भी यहाँ पर आ गया था, इसीलिए मिस थॉर्निल टायलर से वेंसडे को मारने के लिए कहती है, लेकिन टायलर ऐसा नहीं करता, क्योंकि वो टायलर नहीं बल्कि प्रिंसिपल वीमस थी, जो वेंसडे के साथ टायलर के रूप में मिस थॉर्निल की असलियत जानने के लिए आई थी। अब इससे पहले कि प्रिंसिपल वीमस मिस थॉर्निल को पनिश करती या शेरिफ को बुलाती, मिस थॉर्निल वीमस पर हमला करके उन्हें जान से मार देती है और वेंसडे के सिर पर हमला करके उसे बेहोश कर देती है। थिंग ये सब देख रहा था और वो चुपके से वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हम इनेट को देखते हैं जो एजे के साथ थी कि तभी उसे यूजिन का वीडियो कॉल आता है और यूजिन वेंसडे को बताता है कि मिस थॉर्निल ये सब कर रही थी। अब यहाँ पर थिंग भी आ जाता है जो इनेट को बताता है कि थॉर्निल ने वीमस को मार दिया और वो वेंसडे को अपने साथ ले गई है। अगले सीन में हम वेंसडे को देखते हैं जिसे मिस थॉर्निल ने टायलर के साथ मिलकर रस्सियों से बांधा होता है। लोरा गेट्स वेंसडे को बताती है कि जोसेफ क्रेकस्टोन उसके पूर्वज थे जो आउटकास्ट थे, नॉर्मिस की रक्षा किया करते थे, लेकिन वेंसडे की पूर्वज गुडी एडम ने जोसेफ क्रेकस्टोन को मार दिया और उनकी कब्र पर खून का ताला लगा दिया, जिसे गुडी एडम का वंशज ही खोल सकता है। और क्योंकि आज ब्लड मून की रात है, इसीलिए लोरा गेट्स गुडी एडम की बुक ऑफ शेडो की मदद से जोसेफ क्रेकस्टोन को फिर से जिंदा करना चाहती है ताकि क्रेकस्टोन आउटकास्ट को खत्म कर दे। यहाँ पर हमें पता चलता है कि लोरा गेट्स ने ही पिलग्रिम वर्ल्ड से ओरिजिनल बुक ऑफ शेडो को चुराया था। लोरा गेट्स जोसेफ क्रेकस्टोन को दोबारा से जिंदा करने के लिए ही टायलर द्वारा लोगों को मरवाकर उनके बॉडी पार्ट्स इकट्ठा किया करती थी।
इसके बाद लोरा गेट्स वेंसडे के हाथ पर एक कट लगाती है, जिससे वेंसडे के हाथ से ब्लड निकलने लगता है और लोरा वेंसडे का हाथ क्रैक स्टोन के कब्र पर लगा देती है, जिससे गुडी एडम द्वारा क्रैक स्टोन की कब्र पर लगाया गया खून का ताला खुल जाता है। इसके बाद Laura Gates book of shadow से कुछ मंत्र पढ़कर एक रिचुअल करने लगती है, जिससे देखते ही देखते क्रैक स्टोन की कब्र पर बिजली चमकने लगती है और लोरा गेट्स द्वारा इकट्ठा किए गए बॉडी पार्ट से बनी नई बॉडी के साथ क्रैक स्टोन फिर से ज़िंदा हो जाता है। वेंसडे ये सब देखकर पूरी तरह से हैरान थी और वहीं लोरा गेट्स क्रैक स्टोन को देखकर बहुत खुश थी। इसके बाद क्रैक स्टोन वेंसडे के ऊपर एक चाकू से हमला कर देता है और लोरा गेट्स के साथ वहाँ से नेवरमोर की तरफ़ निकल पड़ता है। अब गुडी एडम वेंसडे के पास आती है और उसे बताती है कि क्रैक स्टोन के दिल पर वार करके उसे मारा जा सकता है। इसके बाद गुडी एडम वेंसडे की मोम के द्वारा दिए गए नेकलेस की पावर की मदद से वेंसडे को ठीक कर देती है। अगले सीन में हम इनेट को देखते हैं जो नाइट शेड्स के मेंबर को नेवरमोर के सभी बच्चों को किसी बड़े खतरे के लिए आगाह करने की बोलकर थिंग के साथ वेंसडे को ढूँढने निकल पड़ती है। वहीं शेरिफ को भी पता चल गया था कि टायलर आसपास ही है, इसीलिए वो टायलर को ट्रैक करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ टायलर अपने डेमोन फॉर्म में आकर वेंसडे पर हमला करना शुरू कर देता है, लेकिन इससे पहले कि वो वेंसडे को मारता, वहाँ पर एक वेयरवोल्फ आ जाता है जो मॉन्स्टर पर हमला करके वेंसडे को बचा लेता है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि यह वेयरवोल्फ और कोई नहीं, बल्कि वेंसडे की फ्रेंड इनेट थी, जो आज ब्लड मून की रात होने की वजह से पहली बार वेयरवोल्फ बनी थी। अब मॉन्स्टर यानी कि टायलर और इनेट के बीच में एक खतरनाक फाइट होने लगती है, लेकिन इन्हें टायलर के सामने ज़्यादा देर तक टिक नहीं पा रही थी, क्योंकि टायलर डेमन फॉर्म में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। तभी वहाँ पर शेरिफ आ जाते हैं जो मॉन्स्टर को शूट कर देते हैं, जिससे टायलर अपने ह्यूमन फॉर्म में वापस आ जाता है। टायलर को देखकर शेरिफ उसे संभालते हैं और वहीं दूसरी तरफ़ थिंग जेवियर को आज़ाद कर देता है। अब क्रैक स्टोन नेवरमोर एकेडमी आ गया था, जहाँ पर वेंसडे क्रैक स्टोन को एक तलवार की मदद से रोकने की कोशिश करती है। इस दौरान जेवियर जब क्रैक स्टोन पर एरो से वार करता है तो क्रैक स्टोन अपनी शक्तियों की मदद से एरो को उसी की तरफ़ मोड़ देती है, लेकिन वेंसडे बीच में आकर तीर को अपने ऊपर ले लेती है, जिससे वो घायल हो जाती है और जेवियर को नेवरमोर एकेडमी खाली कराने के लिए बोलती है, क्योंकि क्रैक स्टोन सारे आउटकास्ट को मारना चाहता था। अब यहाँ पर बियंका भी आ जाती है, जो पीछे से क्रैक स्टोन पर हमला कर देती है और इस मौके का फ़ायदा उठाकर वेंसडे चाकू क्रैक स्टोन की छाती के आर पार कर देती है, जिससे क्रैक स्टोन की वहीं पर डेथ हो जाती है। अब लोरा गेट्स वेंसडे को मारने की कोशिश करती है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाती और वेंसडे यूजिन के साथ मिलकर लोरा गेट्स को भी मार देती है और इस प्रकार क्रैक स्टोन के साथ ही लोरा गेट्स भी मारी जाती है। अगले दिन नेवरमोर एकेडमी के सभी स्टूडेंट्स छुट्टियों में अपने अपने घर जाने का डिसाइड करते हैं। एनेट वेंसडे को अपने घर इनवाइट करती है और जेवियर भी वेंसडे को अपनी जान बचाने के लिए thanks बोलता है और वेंसडे को गिफ्ट के तौर पर एक मोबाइल फ़ोन देता है। इसके बाद वेंसडे अपनी कार में बैठकर अपने घर की तरफ़ निकल पड़ती है, लेकिन रास्ते में वेंसडे को एक नए नंबर से मैसेज आता है जिसमें किसी ने छुपकर वेंसडे की फोटो निकाली थी, यानी कि वेंसडे का पीछा करने वाला व्यक्ति अभी भी आजाद है और नेवरमोर एकेडमी में अभी भी बहुत सी मिस्ट्री छुपी हुई है। अगले सीन में हम टायलर को देखते हैं जिसे शेरिफ बांध कर ले जा रहे थे कि तभी अचानक से टायलर होश में आ जाता है और उसकी बॉडी में बदलाव आना शुरू हो जाता है और इसी के साथ वेंसडे सीरीज का सीजन फर्स्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। Thanks for watching.